Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video लेक्चर से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, Class 7th Civics का चैप्टर। चैप्टर का नाम है growing up as boys and girls. ये एक ऐसा चैप्टर है जिसे आप फील कर पाएंगे। क्या कहना चाहता हूं मैं, अब देखिए Civics में हम सोसाइटी को कहीं ना कहीं पढ़ने की, समझने की कोशिश करते हैं, इंस्टीट्यूशंस कैसे काम करते हैं वो चीजें समझने की कोशिश करते हैं। अब इस चैप्टर में जो हम पढ़ने वाले हैं, चैप्टर का नाम आपने देखा growing up as boys and girls, मतलब आप एक लड़का और एक लड़की की तरह कैसे बड़े होते हैं। ठीक है, जो लड़कियां हैं वो लड़कियों की तरह बड़े होंगी, जो लड़के हैं वो लड़कों की तरह बड़े होंगे। वेट, मैंने क्या सही कहा या गलत कहा? जो लड़कियां हैं वो लड़कियों की तरह बड़ी होगी और लड़के लड़कों की तरह। मतलब हमने क्या कर दिया है कि अगर लड़की है तो लड़की ऐसी होगी, लड़का है तो लड़का ऐसा होगा। हमने क्या कर दिया, रोल्स फिक्स कर दिए। क्या कहना चाहता हूं, सारी चीजें क्लियर करूंगा। यह जो Video लेक्चर है ये बेसिक इंट्रोडक्टरी Video लेक्चर है, जिसमें हम क्या देखेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, what the chapter is all about, chapter में कौन-कौन से Topics हैं और चैप्टर की थीम क्या है, चैप्टर किस बारे में हमें क्या चीजें बताने वाला है, वो सारी चीजें मैं आपको इस Video लेक्चर में क्लियर करने वाला हूं। देखिए यहां पे क्या है, अगर आप एक लड़का है, ठीक है, या फिर आप एक लड़की हैं, तो this is the important part of your identity. ठीक है, आपकी आइडेंटिटी क्या है वो डिपेंड करती है, मतलब आपकी आइडेंटिटी लड़के से जुड़ी हुई है या फिर आपकी आइडेंटिटी लड़की से जुड़ी हुई है, और ये आपके पूरे जीवन को क्या कर देती है, कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस कर देती है, पूरी लाइफ को इन्फ्लुएंस करती है। अगर आप लड़के हो तो क्या रहेगा, आपकी आइडेंटिटी ये जुड़ी हुई, लड़के हो तो आप मजबूत रहोगे, रोओगे नहीं, बोलते हैं ऐसा, लड़का है लड़कियों की तरह क्यों रोता है, ऐसा कहते हैं। फिर उसके बाद में क्या, अगर आप लड़के हो तो आपके ऊपर जिम्मेदारी होगी परिवार की, आपसे कहा जाएगा कि आपको पैसे कमाना है, आपसे कहा जाएगा आपको मजबूत रहना है, ठीक है, आप रोओगे नहीं, ये सारी चीजें आपके साथ जुड़ जाती हैं। आप लड़की हो तो आपको क्या सिखाया जाएगा, लड़की हो आप तो आप रो सकती हो, ठीक है, आपके पास में एडवांटेज है, वाओ, ठीक। और फिर उसके बाद में क्या है कि आप लड़की हो तो आपके पास आपको ये रोल डिफाइन कर दिया जाएगा कि आपको खाना बनाना सीखना है। अगर आप लड़की हो तो आपको बता दिया जाएगा कि आपको एक अच्छी बेटी, एक अच्छी बहू, एक अच्छी पत्नी, ये रोल निभाना है। आया ना समझ में? तो कहीं ना कहीं हम देखते हैं एक लड़के की या फिर एक लड़के की आइडेंटिटी जो है तो वो सोसाइटी किस तरह से सेट करती है। ठीक है, ये जरूरी नहीं कि एक लड़का है जो पैदा हुआ तो उसको बचपन से ही सारी चीजें पता थी कि उसे ऐसा ऐसा करना है, वो जैसे जैसे बड़ा होते गया सोसाइटी ने वो सारी चीजों को सेट करते गई। जैसे एक लड़की पैदा होती है तो उसे पता नहीं रहता कि उसे ये ये सारी चीजें करना है, लेकिन सोसाइटी उसे वो सारी चीजें सेट करके दे देती है कि आपको ऐसे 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 चलना है। आया समझ में क्या कहना चाह रहा हूं मैं? तो अगर हम देखें तो influences the kind of behaviour we must have. ठीक, आपकी जो आइडेंटिटी है, whether you are a boy और अ गर्ल, ठीक, it influences the behaviour you must have. Behaviour मतलब कैसे, लड़की है तो ज्यादा तेज नहीं बोलना लड़कियों को, आ गया समझ में? लड़के हैं तो लड़के बोल सकते हैं तेज। उस तरह से क्या कर दिया हमने सोसाइटी में एक नोशंस फिट कर दिया कि ये ऐसा है, ये ऐसा है। और सोसाइटल आउटलुक भी देखा जाए तो सोसाइटल आउटलुक क्या है कि ज्यादा पॉसिबिलिटीज किसके पास होगी, ज्यादा पॉसिबिलिटीज लड़के के पास होगी, लड़की के पास उतनी पॉसिबिलिटीज नहीं होगी। लड़का है तो लड़के को पढ़ाओ लिखाओ, क्यों? क्योंकि लड़का कल को घर चलाएगा। लड़की है तो लड़की ठीक है, इसकी शादी करना है तो दूसरे के घर जाएगी, कम भी पड़ेगी तो चल जाएगा। इस तरह का क्या होता है, इस तरह का एक माइंडसेट डेवलप हो गया हमारी सोसाइटी में, जो कहीं ना कहीं क्या करता है, जब एक लड़का और एक लड़की अपने बचपन से लेके अपना आगे तक का जीवन जब तय करते हैं तो उनके साथ में उनकी आइडेंटिटी जोड़ दी जाती है। आया ना समझ में? ये चीजें हैं। अब ये जब ऐसी चीजें हैं तो हम पूछ सकते हैं इक्वालिटी है क्या? तो आप बोलोगे नहीं इक्वालिटी तो नहीं है। क्यों? दिख रहा है, साफ दिख रहा है कि इनइक्वालिटी क्या करती है, एग्जिस्ट करती है। यहाँ पे इनइक्वालिटी एग्जिस्ट करती है, ठीक है। अब सवाल ये आता है कि most societies respect, respect men and women differently. Inequality कैसे एग्जिस्ट करती है? इनइक्वालिटी ट्रीटमेंट में आ जाती है। ट्रीटमेंट में मतलब क्या आ जाती है कि आप कैसे एक मैन को और कैसे एक वुमेन को देखते हो, उसे रिस्पेक्ट करते हो, उसको किस तरह से ट्रीट करते हो। आप देखते हो तो मेन के टुवर्ड्स सोसाइटी का एक अलग एटीट्यूड रहेगा। पब्लिक प्लेस, रात में घूमना, ये सारी चीजें मेन के मेन के सेक्स के साथ में जोड़ दी जाती है। वहीं पे अगर वुमेन की बात की जाती है तो उसे घर में रहना है, ठीक है, एक अच्छा बिहेवियर अडॉप्ट करना है, ये सारी चीजें उसके साथ में अटैच कर दी जाती है। और दोनों के बीच में जो दोनों को ट्रीट करने का तरीका होता है सोसाइटी का, वो भी अलग होता है। फिर the roles women play and the work they do are usually valued less than the roles men play and the work they do. ये एक बहुत कड़वा सच है, पता है। अगर लाइक और डेटा के हिसाब से अभी जैसे आप आगे पढ़ोगे, इसी चैप्टर में पढ़ोगे, इसके बाद वाले चैप्टर में पढ़ोगे, क्या कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेन ही काम करते हैं, विमेन के पास में डबल बर्डन होता है काम का। मतलब वो अगर कोई वर्किंग विमेन है तो वो काम भी कर रही है अपना ऑफिस का, साथ ही साथ में क्या है अपने घर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी निभा रही है, जैसे खाना बनाना, बच्चों का ध्यान रखना, कपड़े धोना, ये सारी चीजें। लेकिन हम, हम एज ए सोसाइटी कहाँ कहाँ हम कहते हैं कि बेमानी कर जाते हैं, या फिर कहाँ पे हम इनइक्वालिटी को प्रमोट कर देते हैं कि हम ये सोचते हैं कि नहीं नहीं मेन बहुत ज्यादा मेहनती होते हैं, वो ज्यादा काम कर रहे हैं। लेकिन ये ट्रुथ नहीं है, ठीक है। ये क्या है, कवर्ड ट्रुथ है कि आपने एक सच बनाया है, ठीक है, झूठ को सच बनाया है। तो उस तरह से इनइक्वालिटी एग्जिस्ट करती है सोसाइटी में, इक्वालिटी की अगर बात आती है तो। तो देखो मैंने आपको बहुत सारी चीजें बता दी है, बहुत सारी बुक से बाहर जाके बता दी है जो शायद जरूरी नहीं भी थी अभी इस लेवल पे, लेकिन मेरा ये मानना है कि जितना पढ़ोगे उतना अच्छा रहेगा। आपको एक पर्सपेक्टिव समझ में आया, चीजें डेवलप हुई, आपको कुछ क्यूरियोसिटी जागी अगर अंदर, मेरा मोटिव सक्सेसफुल हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब आप जब पूरा चैप्टर पढ़ोगे तो आप एक इंटरेस्ट के साथ पढ़ोगे कि आपको समझ में आएगा कि मेल फीमेल ये जेंडर क्या होते हैं, सोसाइटी कैसे कंस्ट्रक्ट करती है, ठीक है, या फिर जो इनइक्वालिटीज है किस हद तक गई हुई है, सारी चीजें। एक लड़का और एक लड़की को क्या प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ती है सोसाइटी में अपने, अपने जेंडर के साथ में, अपने सेक्स के साथ में, दोनों चीजें अलग अलग है। देखो मैं समझाता हूं, सेक्स क्या होता है पता है, जब बच्चा पैदा हुआ तो पैदा हुआ तो या तो वो लड़का है या तो वो लड़की है, ठीक है। तो वो क्या हो गया, जो उसको सेक्स मिला है पैदा होते से ही, तो वो बॉय या गर्ल का, वो सेक्स होता है। लेकिन जेंडर क्या चीज होती है पता है? जेंडर हम सोशली कंस्ट्रक्ट करते हैं। सोशली कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं कि हम बताते हैं कि पिंक कलर जो है तो वो क्या है, वो विमेन के लिए है, गर्ल के लिए है, ठीक है। उसके बाद में गन जो होती है, टॉयज में अगर गन देखोगे ना आप, तो जो वो गन होती है वो किसके लिए होती है, बॉयज के लिए होती है। क्लियर? रोता कौन है? लड़कियां, लड़के तो मजबूत होते हैं, रोते नहीं है। तो ये हमने जो जेंडर स्टीरियोटाइप्स बना दिए ना कि ये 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 सारी चीजें लड़कियों को करना है, ये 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 सारी चीजें लड़कों को करना है। तो इस तरह से आप क्या कर रहे हो, एक जेंडर कंस्ट्रक्ट करते हो। तो sex is a biological classification, male या फीमेल, वो सेक्सुअल ऑर्गन्स के हिसाब से देखा जाता है। लेकिन अगर बात की जाए जेंडर की तो वो सोसाइटल कंस्ट्रक्ट है, सोसाइटी के हिसाब से बनाया जाता है, वो कभी एग्जिस्ट नहीं करता है, वो हम बनाते हैं। आया समझ में? बहुत सारी चीजें बता दी है। अब अल्टीमेटली बताता हूं कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। तो what we are going to study in this chapter, देखिए what we are going to study in this chapter, growing up as growing up in Samoa in 1920s। 1920s में समोआ आइलैंड जो है उसके बारे में बताएंगे, कहां आइलैंड है, क्या है, सारी चीजें बताऊंगा। तो वहां पे एक बच्चे जब बड़े होते हैं, चाहे वो लड़का हो लड़की हो, तो कैसे किस तरह से अलग तरह से बड़े होते हैं वो, ठीक है। फिर हम देखेंगे growing up male in Madhya Pradesh in 1960s। Madhya Pradesh India का जो सेंट्रल स्टेट है उसके बारे में देखेंगे कि यहां पे बड़ा होना किस तरह से अलग है दूसरे पार्ट से, समोआ में जो हमने पढ़ा उससे कैसे अलग है। तो दोनों केस स्टडी देखेंगे यहाँ पे बच्चे, समोआ के बच्चे और मध्य प्रदेश के बच्चे, दोनों का हमने क्या करना है, एक कंपैरिजन करना है, ठीक है। फिर हम देखेंगे my mother does not work, ये एक स्टोरी है, शानदार सी स्टोरी है, इसे समझाएंगे आपको, पढ़ाएंगे कि क्या कहना चाह रही है स्टोरी। क्लियर? फिर क्या है, वैल्यूइंग हाउस वर्क, कि किस तरह से हमें हाउस वर्क को वैल्यू देना चाहिए। हम क्या कंसीडर कर देते हैं, जैसे मैंने आपको अभी बताया थोड़ी देर पहले कि विमेन को हम ये कंसीडर करते हुए कम काम कर रहे हैं, जबकि उनके द्वारा जो काम किया जाता है हाउस वर्क, ये ऑफिस वर्क से भी ज्यादा हेक्टिक होता है, ज्यादा परेशानी वाला होता है, ज्यादा कह सकते हैं क्या टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो हम उसे समझेंगे कि हाउस वर्क की हमें वैल्यू करना चाहिए, ठीक है। फिर क्या है, लाइफ्स ऑफ डोमेस्टिक वर्कर्स। अब इसमें भी क्या है, देखो एक तो क्या है कि आपके घर में आपने काम कर लिया वो ठीक है, लेकिन कुछ डोमेस्टिक वर्कर्स जो होती हैं, ठीक, तो वो क्या करती है, अपने घर का काम करती है और चार घर और काम करती है, ठीक है, डोमेस्टिक हेल्पर की तरह। तो उनकी लाइफ क्या है, तो एक एग्जांपल के थ्रू ये समझेंगे हम इस टॉपिक में। फिर वुमेन्स वर्क एंड इक्वलिटी, अब महिलाओं का काम कितना आ, होता है, ये तो मैंने आपको एक आइडिया दे ही दिया कि बहुत काम होता है, लेकिन हम उसको इक्वालिटी कितनी देते हैं उस चीज को भी समझेंगे। और अल्टीमेटली जो आपकी बुक में क्वेश्चंस हैं, एनसीईआरटी क्वेश्चंस, उनके सॉल्यूशंस डिस्कस करेंगे। तो ये सारी चीजें हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। बिलीव मी काफी मजा आएगा, मजेदार चैप्टर होने वाला, छोटा चैप्टर लेकिन बहुत अलग अलग पर्सपेक्टिव आपको देखे जाएगा। क्लियर है? किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Next video lecture से आगे टॉपिक्स पढ़ना स्टार्ट करेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे growing up in the Samoa in 1920s। 1920s की बात कर रहे हैं, बहुत पुराना समय, लगभग लगभग 100 साल पहले की बात कर रहे हैं हम। 1920s में समोआ आइलैंड जो है, समोआ आइलैंड में बच्चे कैसे बड़े होते थे? अब आप बोलोगे बच्चे तो जैसे बड़े होते हैं वैसे ही बड़े होंगे, ठीक है, लेकिन सोसाइटी वाला पार्ट भी तो समझना है हमें कि सोसाइटी बच्चों को कैसे बड़ा करती थी, ठीक है, क्या सोचती थी सोसाइटी लड़कों के बारे में, लड़कियों के बारे में। ये सारी चीजें हम इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताया था चैप्टर के बारे में कि चैप्टर किस बारे में है, चैप्टर में क्या-क्या चीजें हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, चैप्टर में जो आपका अगला टॉपिक है वो यही है, growing up in the Samoa in 1920s। अब देखिए क्या है समोआ, क्या है Samoa group of island in the southern part of Pacific Ocean. Pacific Ocean का जो सदर्न पार्ट है, ठीक है। अब आप बोल रहे होंगे पैसिफिक ओशियन कहां है, हमें तो यही नहीं पता है। चलो पहले थोड़ी सी हमें देखो क्या होता है, Civics को Civics की तरह पढ़ते रह जाओगे बोरिंग लगेगा, जरा ज्योग्राफी के साथ रिलेट करके पढ़ो मजा आएगा, ठीक है। तो ये है पूरा पैसिफिक ओशियन। पैसिफिक ओशियन में ये जो सदर्न पार्ट है, इस सदर्न पार्ट में यहां पे आता है समोआ आइलैंड, ठीक है। ये पैसिफिक ओशियन, ये नॉर्थ अमेरिका है, ये एशिया है, इधर थोड़ा और जाओगे तो इंडिया है, ये ऑस्ट्रेलिया है, ये साउथ अमेरिका है, और ये बड़ा सा जो ओशियन है पैसिफिक ओशियन, तो पैसिफिक ओशियन का ये नॉर्थ हो गया, ये पैसिफिक ओशियन का साउथ हो गया। सब कुछ सिक्स्थ में पढ़ के आए हो आप, ठीक है। तो यहां पे जो है एक समोआ आइलैंड है, क्लियर है। अब ये जो समोआ आइलैंड है तो इसका नाम समोसे की तरह है, लेकिन ऐसा नहीं कि यहाँ पे समोसा खाते हैं सभी लोग। समोआ आइलैंड जो है, तो समोआ आइलैंड के बारे में यह बताया गया है कि वहां पे जो कल्चर है, जिस कल्चर में बच्चे बड़े होते हैं, लड़के और लड़कियां, वो कल्चर बहुत अलग है, ठीक है। उसमें कुछ इंटरेस्टिंग है, क्या है कैसे है, वो सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो लेक्चर में बताऊंगा। देखो तो क्या हो रहा है कि group of islands in southern part of Pacific Ocean, ये तो कर लिया हमने। फिर क्या है, 1920s a research report on Samoan society explains us, tells us that children did not go to school. बजाओ तालियां, ठीक है। सब लोगों को ऐसा लग रहा है कि क्या सोसाइटी है, हमें भी वहीं जाके रहना है, यहाँ बच्चों को स्कूल नहीं जाना पड़ता है, सोच रहे हो क्या ऐसा? तो देखो चिल्ड्रन जो होते हैं, बच्चे जो होते हैं, कहां पे, समोआ आइलैंड में, समोआ आइलैंड ग्रुप में जो भी बच्चे हैं वो स्कूल नहीं जाते हैं, ठीक। बहुत खुशी हो रही है आपके मन में, लेकिन कारण समझो, स्कूल क्यों नहीं जाते? क्योंकि उन्हें घर पे सब कुछ सिखाया जाता है। घर पे क्या सिखाया जाता है, ठीक, they learn many things such as, क्या सिखाया जाता है, how to take care of children. उन्हें यह सिखाया जाता है कि जो थोड़े बड़े बच्चे हैं वो छोटे बच्चों की देखभाल कैसे करें। फिर उसके बाद में do house hold work, उन्हें घर का काम करना सिखाया जाता है। जैसे अगर आप देखोगे तो class 7th Samoan child in his school uniform, ये 1920s की बात है, लेकिन आज जाते हैं वो स्कूल, ठीक है, 1920s में नहीं जाते थे, आज तो जाना पड़ता है, अफसोस, बुरा लगा, ठीक है, नहीं आपको इंडिया में रहना और यहीं स्कूल जाना है, क्लियर। तो अब देखो क्या है, तो अ, यहाँ पे फिर अगली चीज देखें तो उन्हें पहले क्या सिखाया जाता था, घर पे रह के बच्चों का ध्यान कैसे रखना है, ठीक है। They learn these things at different point in their different childhood, और उनको सारी चीजें जैसे फिशिंग सिखाई जाती थी, तो टाइम लाइफ के अलग अलग टाइम पीरियड में उन्हें अलग अलग चीजें सिखाई जाती है। क्यों सिखाई जाती है? क्योंकि देखो जीने के लिए जो चीजें जरूरी है, जो रिक्वायर्ड स्किल्स जरूरी होती है, वो उन्हें सारा सब कुछ प्रोवाइड किया जाता है उनकी सोसाइटी के द्वारा, उनकी सोसाइटी में, उस समोअन सोसाइटी में सारी चीजें सिखाई जाती है, ठीक है। अब क्या होता है, as soon as baby could walk, एक बच्चा पैदा होता है, चाहे वो लड़का हो या लड़की, देखो डिफरेंशिएशन नहीं है यहाँ पे, इनइक्वालिटी जो हमने अभी पिछले वीडियो में पढ़ी थी कि एग्जिस्ट करती है, तो वो यहाँ पे उतनी नहीं थी। तो क्या होता है, बच्चा जैसे ही चलना सीखता है, ठीक है, they are looked after by their elder siblings, ठीक है, बॉयज एंड गर्ल्स। अब क्या होता है, तो जैसे ही बच्चा थोड़ा चलने लायक हुआ तो अब अब फिर उसके मम्मी पापा उसका ध्यान नहीं रखते हैं, उसके जो एल्डर सिबलिंग्स हैं, ठीक है, जो बड़े भाई बहन हैं, तो वो उस बच्चे का ध्यान रखते हैं, ठीक है। हमारी सोसाइटी में अगर छोड़ दें कि बड़े भाई बहन के भरोसे छोटे भाई बहन को, तो वो भूखा मार दें उनको, क्लियर। अब क्या होता है देखो, अब जैसे ही नौ साल की उम्र तक पहुँचते तो नाइन ईयर ओल्ड बॉयज और गर्ल्स, अब यहाँ तक क्या है कि सारे सारे बच्चों का काम एक ही रहता है कि अपने छोटे बच्चे भाई बहन का ध्यान रखें, मम्मी पापा से चीजें सीखें। फिर जब ये नौ साल के हो जाते हैं तो थोड़ा सा इनका अलग होता है काम, कैसे, आ, तो ये नौ साल के जो लड़के रहते हैं तो they join the older boys in learning jobs like fishing and planting coconuts. अब जब नौ साल के हो जाते हैं तो इन्हें क्या कर दिया जाता है, इन्हें आगे छोड़ दिया जाता है, आगे पहुँचा दिया जाता है अपने से और जो क्या होता है, अपने से और जो बड़े बच्चे होते हैं उन बड़े बच्चों के साथ में इन्हें क्या दूसरे जॉब सिखाए जाते हैं, जैसे कैसे मछलियाँ पकड़ना है, कोकोनट ट्री कैसे लगाना है, ये काम। और वहीं पे गर्ल्स जो होती है, तो लड़कियाँ क्या कर रही होती इस समय पे, they continue to look after small children और do errands for adult. तो छोटे बच्चों का देखभाल करना और बड़े बच्चे के लिए दौड़ भाग करके do errands मतलब छोटे मोटे काम कर देना, इस तरह से रन एरेंड ये वाले काम करती थी वो, ठीक है, लड़कियाँ। फिर क्या होता है कि जब ये टीनेज में आते हैं अपनी, मतलब मान लीजिए चौदह पंद्रह साल के जब हो जाते हैं, तो फोर्टीन फिफ्टीन उस एज में आने के बाद में दोनों लड़के लड़की फिर एक तरह की लाइफ जीने लगते हैं, ठीक है। आप बोलोगे तो फिर बचपन में अलग क्यों करते, तो उसके पीछे थोड़ा सा रीजन ऐसा रहा होगा कि यहाँ पे लड़कियों को वो और क्या सिखाना चाह रहे हैं कि कैसे बच्चों का ध्यान रखा जाए, ये और चीज बेहतर करना चाह रहे होंगे। और लड़कों को क्या सिखाया जा रहा है, लड़कों को सिखाया जा रहा है कि आप दूसरी और स्किल्स सीख लो ताकि आप क्या कर सको, खाना ला सको, ये सारी चीजें कर सको। फिर क्या है, जो जैसे टीनेज में आ जाते हैं, टीनेज मतलब क्या है, जैसे अभी आप टीनेज में आ गए हो, सेवंथ क्लास में हो, आ गए हो लगभग लगभग, ठीक है। तो अब क्या होता है, girls get much more freedom after the age of fourteen और सो, तो चौदह साल के बाद में लड़कियों को और आजादी मिलती है। हमारी सोसाइटी में क्या होता है, और रिस्ट्रिक्ट कर लिया जाता है। क्या होता है ये नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे हम अच्छे से और, ठीक है। तो girls get much more freedom after the age of fourteen or so. Uh, they went on fishing trips, worked in the plantations, learned how to weave baskets and all. तो अब लड़कियों को सारी चीजें सिखाई जाती है, जो लड़के कर रहे हैं वही सारी चीजें लड़कियाँ भी करती है यहाँ पे। जैसे क्या है कि फिशिंग फिशिंग ट्रिप्स पे जाती है वो लड़कों के साथ में, ठीक है, प्लांटेशन फील्ड्स पे जाती है, कैसे पेड़ लगाए जाते हैं, बास्केट कैसे बनाए जाते हैं, वो सारी चीजें लड़कियों को सिखाई जाती है। तो समोअन सोसाइटी जो नाइनटीन ट्वेंटीज में थी तो उसमें कितनी लिबर्टी थी मैन और वुमेन दोनों के लिए, बॉयज और गर्ल्स दोनों के लिए। अब इसे हमने जो पिछले वीडियो में पढ़ा इनइक्वालिटी की जो बात करें तो उससे रिलेट करो, क्या वैसी चीजें हैं? नहीं है, लगभग लगभग नहीं है, ठीक है। फिर क्या होता है, cooking was done in specially cooking special cooking houses, specially नहीं है, ठीक है, cooking was done in special cooking houses, ये क्या चीज है ये भी समझो। तो स्पेशल कुकिंग हाउसेज बनाए जाते हैं जहां पे लड़का और लड़की दोनों खाना बनाते थे। क्या होता है आज सोसाइटी में, आज तो फिर भी चलो ठीक है कम हो गया, लेकिन इंडियन सोसाइटी में क्या कंटेक्स्ट रहता था कि कुकिंग किचन ये वाला सारा डिपार्टमेंट लड़कियों के लिए रिजर्व कर दिया जाता था। तो वो चीज यहाँ पे नाइनटीन ट्वेंटीज में ही नहीं थी, इतने पुराने समय में नहीं थी, ठीक है। क्या होता था अधिकतर जो लड़के होते थे वो खाना बनाते थे, लड़कियां उनको क्या करती थी, प्रिपरेशन में मदद कर देती, प्याज काट देना, लहसुन काट देना, ये सारी चीजें करना। तो इस तरह से सोसाइटी थी कहां पे, समोआ में नाइनटीन ट्वेंटीज में। तो I hope आपको समोअन सोसाइटी का एक एग्जाम्पल मिला, एक आइडिया मिला। आप समोआ नहीं गए घूमने तो भी आपको हमने क्या किया, क्लास में ही घुमा दिया कि हाँ नाइनटीन ट्वेंटीज में कैसा हुआ करता था समोआ। आ गया समझ में? अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम इंडिया के कंटेक्स्ट में देखेंगे नाइनटीन फिफ्टीज उस टाइम पीरियड में इंडिया में किस तरह का एटमॉस्फेयर था लड़का और लड़की के लिए। क्लियर है? ये सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। I hope यहां तक चीजें क्लियर हैं। किसी को किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे growing up male in Madhya Pradesh in 1960s। अब देखिए टॉपिक ही आपको बता देगा कि growing up male, male dominated society जो होती है, पेट्रियार्कल सोसाइटी जो होती है, उस सोसाइटी को हम पढ़ने वाले हैं। अभी हमने पिछले वीडियो में सामोआ के बारे में पढ़ा कि सामोआ में किस तरह से किस तरह से जो बच्चे ग्रो होते हैं तो वहां पे इक्वालिटी रहती है। नाइनटीन ट्वेंटीज के टाइम की अगर बात करें तो मेल और फीमेल दोनों के बीच में, मतलब मेल फीमेल तो बाद में बनेंगे, पहले जब वो बॉय और गर्ल थे, ठीक है, एक लड़का और एक लड़की थे, छोटे थे, तब से ही उनके बीच में कहीं ना कहीं इक्वालिटी रही उनकी सोसाइटी में। लेकिन अब हम जो दूसरा एग्जाम्पल, दूसरा केस स्टडी पढ़ने वाले हैं वो कौन सा है, growing up male in Madhya Pradesh in 1960s। तो मेल डोमिनेशन को इन्होंने यहीं पे दिखा दिया है। देखो क्या होता है, रिपोर्ट के हिसाब से ऐसा देखा गया है कि class six onwards, class six से जो रहते हैं तो boys and girls went to different schools. Girls अलग स्कूल्स में गई हैं, बॉयज अलग स्कूल्स में गए सिक्स क्लास के बाद से। गर्ल्स जिन स्कूल्स में जाती थी वहां सेंट्रल कोर्टयार्ड होता था। सेंट्रल कोर्टयार्ड मतलब क्या है कि आ, इस तरह से अगर पूरा ग्राउंड है तो यहाँ पे क्या रहेंगे, क्लासरूम्स रहेंगे अलग अलग। ये क्लासरूम्स है, क्लासरूम्स गोल नहीं होते, लेकिन अब ड्राइंग का टीचर नहीं हूं मैं, क्या कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो क्या है, तो ये सेंट्रल कोर्टयार्ड होता है, तो चारों तरफ से बंद होता है कोर्टयार्ड, यहाँ पे प्लेग्राउंड होता है और यहाँ अंदर ही गर्ल्स अपना गेम्स पीरियड जो होता है उसमें खेलती थी, ठीक है। गर्ल्स के स्कूल इस तरह से होती थी, ठीक है। प्लेड इन टोटल सेक्लूजन, मतलब दुनिया से दूर, सेक्लूजन एकदम अकेले में, ठीक है। एंड सेफ्टी फ्रॉम आउटसाइड, तो बाहर वाली दुनिया देख ना पाए कि गर्ल्स अंदर कौन से स्पोर्ट्स खेल रही हैं, क्या कर रही हैं, उन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए ये गर्ल्स अंदर ही सेंट्रल कोर्टयार्ड में अपने गेम्स पीरियड को एंजॉय करती थी। वहीं अगर बॉयज की बात की जाए तो बॉयज का क्या था, देखो जरा सीन यहाँ पे, तो नो सच कोर्टयार्ड, कोई कोर्टयार्ड नहीं था। बॉयज के स्कूल कैसे होते थे कि ये पूरा एक ग्राउंड है बड़ा सा, यहाँ पे चार कमरे बने स्कूल के, और ये पूरा ग्राउंड किसके लिए है? बच्चों के लिए है, तो मतलब लड़कों के लिए है। तो लड़के यहाँ खेलते खेलते अपने घर चले जाते थे, घूमते फिरते गाँव में घूम के वापस आ जाते थे स्कूल में, और एक पीरियड बैठ के वापस घर चले जाते थे। तो इस तरह से लड़कों का गेम्स पीरियड होता था, वो लड़कों लड़के जो थे इस तरह से गेम्स पीरियड एंजॉय करते थे। अब देखो, ये आपको मैं यहाँ पे आर्किटेक्चर की पढ़ाई नहीं करवा रहा हूं कि ऐसे सेंट्रल कोर्ट यार्ड में स्कूल बनाना है या फिर ऐसे ओपन स्कूल्स बनाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको जो समझाने की कोशिश कर रहा हूं वो देखो सोसाइटी का माइंडसेट क्या है। गर्ल्स स्कूल पहुंच गई, चलो बहुत अच्छी बात है कि लड़कियां भी पढ़ रही हैं, लेकिन उनका आ, उनको जिस तरह से सारी चीजें, मतलब सोसाइटी ने जो उनके लिए स्ट्रक्चर्स बनाए हैं वो कैसे हैं, वो एकदम क्लोज्ड स्ट्रक्चर बनाए कि उन्हें क्या रहना है, पर्दे में रहना है, ठीक। यहां लड़कों को क्या कर दिया, जाओ भैया, ठीक है, अपने हिसाब से जियो जीवन, ये चीजें कर दिए। तो अब आप बताओ इक्वालिटी है या नहीं है? तो यहाँ पे इनइक्वालिटी है, बहुत हार्श इनइक्वालिटी है। क्या कि लड़कियों को आप क्या कर रहे हो, सेक्लूजन में रख रहे हो, अलग रख रहे हो एक तरफ, ठीक है, क्यों रख रहे हो, क्या कारण हो सकता है इसके पीछे, ठीक है। तो ये सोचना ऐसा है कि नहीं लड़के और लड़कियों में डिफरेंस है। आगे और क्या देखो, यहाँ पे लड़कों का कुछ ऐसा रहता था, लड़के किस तरह से जीवन जीते थे, जैसे हम Growing Up Male पढ़ रहे हैं ना, तो लड़के किस तरह से बड़े होते थे, स्कूल जाते थे, boy use to use the street as a place to stand around, ठीक है, idling to play, to buy out tricks with their bicycles, ठीक है, स्टंट करेंगे साइकिल से, कहीं रोड पे घूम रहे हैं, रोड पे खेलते खेलते क्या है, जैसे आपने ये देखा होगा रोड पे क्रिकेट ग्राउंड बन जाते हैं, रोड पे क्या खेल रहे हैं, पिट्टू खेल रहे हैं, ये सारी चीजें हो रही है। तो लड़कों के लिए स्ट्रीट से क्या होती थी, उनका प्लेग्राउंड हो जाता था। लेकिन लेकिन यही स्ट्रीट्स लड़कियों के लिए कैसी होती थी, देखो तो गर्ल्स का क्या होता था, Girls walked on the street so purposeful, ठीक है, कोई कारण होगा तो बाहर निकलेगी घर से लड़कियां, नहीं तो घर में ही रहने वाली है, इस तरह की सोसाइटी थी। आपने देखा कभी लड़कियां इस तरह से क्या एंटी वंटी खेल रही हैं स्ट्रीट्स पे, साइकिलों से अपने स्टंट कर रही हैं। देखो आज की बात मत करो, मैं आपको कब की बता रहा हूँ, नाइनटीन सिक्सटीज की। नाइनटीन सिक्सटीज में ना आप थे ना मैं था, लेकिन हम पढ़ के समझ सकते हैं चीजों को, ठीक है। अगर कोई बुजुर्ग बचे हैं तो उनसे भी पूछना कि नाइनटीन सिक्सटीज में किस तरह का एटमॉस्फेयर था लड़के और लड़की के बीच में। तो लड़कियां क्या स्ट्रीट्स पे अगर निकल रही हैं तो सिर्फ अपने काम से जाएंगी, पर्पस बहुत पर्पसफुल होती थी वो, क्लियर है। For the girls the streets was simply a place to get straight home, ठीक है, स्कूल से सीधे घर, घर से स्कूल, बस यही था लड़कियों के लिए स्ट्रीट का काम। लेकिन लड़कों के लिए वो स्ट्रीट पूरा का पूरा प्लेग्राउंड होता था उनको, ठीक है, ओलंपिक वो वहीं से जीत के लाते थे। अब क्या है अगला, तो the girls always went in groups perhaps because they also carried fear of being teased और अटैक्ड, ठीक है। तो लड़कियां क्या करती है, और ये चीज भी समझो, लड़कियां हमेशा ग्रुप में झुंड में चलती है। जैसे अगर आप देखोगे ना तो लड़कियों को क्या होता था, स्कूल भी जाएंगी तो एक लड़की नहीं जाएंगी, वो एक जाएंगी, फिर एक से दो होंगी, दो से चार होंगी, चार से आठ होंगी, और सब अपनी गॉसिप करते करते धीरे धीरे रोड के एक कोने में चलते चलते सीधे स्कूल जाएंगी, स्कूल से घर आएंगी। लेकिन यहीं अगर दस लड़के हो गए तो हो सकता है कि वो स्ट्रीट ही गायब हो जाए अगले दिन, गड्ढा खोद देंगे पूरा, सब कुछ बदल के रख देंगे। आया समझ में? तो अब आप देख रहे हो कि लड़कियों ने अपने आप को कितना सीमित करके रखा है, लड़कों ने अपने आप को कितना फैला के रखा है, ठीक है। लड़कियां हमेशा ग्रुप्स में चलती थी, लड़के ग्रुप्स में चलते थे तो लड़ते भिड़ते ही चढ़ते थे, चलते थे, ठीक है। तो ये आप सोसाइटी को समझो। ये जो मैंने आपको पूरी कहानी बताई, सुन लिया, हंस लिया, मजा आ गए, लेकिन आपको सोसाइटी को समझना है कि सोसाइटी किस तरह से लड़कों के लिए और लड़कियों के लिए रोल्स डिसाइड कर चुकी थी कब, 1960s में इंडिया में। और वही हमने समोआ की भी केस स्टडी पढ़ी कि वहां पे किस तरह से सोसाइटी ने लड़के और लड़कियों के लिए लगभग लगभग, लड़कियां भी वहां पे फिशिंग ट्रिप्स पे जाती थी लड़कों के साथ में, ठीक है, तो वहां फिर भी क्या है, इक्वालिटी देखने को मिल रही है। आ गया दोनों दोनों चीजें समझ में, दोनों एग्जाम्पल से मैंने आपको सोसाइटी को एक्सप्लेन करने की कोशिश करी थोड़ी सी। फाइन, आगे देखो क्या है। तो अब जो हमने बॉय और गर्ल के बारे में जाना समझा, तो there are different ways of growing up, अलग अलग तरीके हैं जिसमें लड़के और लड़की ग्रो करते हैं। कैसे अलग अलग तरीके हैं जिसमें लड़के और लड़की ग्रो करते हैं, तो आपने देखा कि जो लड़के ग्रो हो रहे हैं, दोनों सोसाइटी की अगर बात करें तो लड़के और लड़कियां दोनों एक तरह से ग्रो हो रहे हैं सामोआ में, ठीक है। लेकिन इंडिया में जब बात करते हैं तो लड़कों का आ, आ, लड़कों ने जिस तरह से जीवन जिया एकदम क्या है बिना किसी रोक टोक के जिया, और लड़कियों को क्या है कि बहुत सेक्लूजन में रखा गया, अकेले में रखा गया, उनको इतनी इंडिपेंडेंस नहीं दी है, पढ़ रही है वो, ठीक है। देखो पहली बात तो क्या, सभी लड़कियां पढ़ी भी नहीं है, लिटरेसी रेट जो रहा है तो आज भी लड़कियों का लिटरेसी रेट बहुत कम है, ठीक। Society makes clear distinction between boys and girls, और सोसाइटी क्या कर देती है उस समय, ये दोनों केस स्टडी देखने के बाद हमने देखा कि इंडियन सोसाइटी खास करके क्या करती है, क्लियर डिस्टिंक्शन बना देती है बॉयज और गर्ल्स के बीच में। हाउ, तो ये मैं समझाता हूं आपको। देखो ये बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी कंसेप्ट है। लाइफ के हर स्फीयर में, हर स्फीयर में मतलब आप उनके खिलौनों से लगा के उनके प्रोफेशन तक की अगर बात करेंगे, हर स्फीयर में क्या करती है सोसाइटी, एक डिफरेंशिएशन क्रिएट कर देती है। कैसे? जैसे क्या होता है, खिलौनों की बात आएगी कि आपके घर में लड़की हुई है, बधाई हो, लड़की हुई है, क्या गिफ्ट लेके आओगे, तो एक बारबी डॉल लेके आ जाओगे। आपके घर में लड़का हुआ है, बधाई हो, ठीक है, क्या क्या गिफ्ट लेके आ जाओगे, तलवार ले आओगे, बंदूक ले आओगे कि लड़के को क्या बनाना है, बस गैंगस्टर बनाना है अब, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि सोसाइटी ने लड़के और लड़कियों के लिए टॉयज भी अलग कर दिए। कलर, कलर देखोगे तो पिंक कलर किसका है भैया, पिंक कलर लड़कियों के लिए है, ठीक, क्यों पिंक कलर लड़के नहीं पहन सकते क्या? पहन सकते, लेकिन सोसाइटी ने ऐसा माइंडसेट बना दिया। प्रोफेशन की अगर बात आती है, बड़ा होके क्या बनेगा, तो लड़का है तो बड़ा होके क्या बनेगा बेटा, तो लड़का क्या बोलता है, मैं पुलिस बनूंगा, ठीक है, मैं आर्मी में जाऊंगा, ये करूंगा वो करूंगा, तो ये कुछ प्रोफेशन फिक्स कर दिए। लड़की है तो क्या बनेगी, लड़की टीचर बनेगी, आया समझ में? तो अब क्या करती है, अब मैं भी तो टीचर हूं यार, बताओ जरा, ठीक है। तो इस तरह से क्या हम क्या अधिकतर चीजों को बहुत फिक्स कर देते हैं। आज आप शहर में रह रहे हो अगर, तो आप फिर भी समझोगे कि यार ऐसा नहीं है सर तो कुछ भी बोल रहे हैं, लेकिन आज चीजें बदल चुकी है बहुत। लेकिन आज से 20 साल पहले, 50 साल पहले 1960s की अगर बात करें तो बहुत ज्यादा बुरी स्थिति थी, और आज भी चीजें बुरी है कहां पे, जहां पे आप नहीं हो। मतलब क्या, जैसे रूरल एरियाज में अगर कोई रूरल एरिया का बच्चा है तो वो समझ सकता है, रिलेट कर पाएगा चीजों को। रूरल एरियाज में आज भी यही दिक्कतें हैं, बड़ी दिक्कतें हैं, ठीक है। सोसाइटी ने एक ऐसा स्ट्रक्चर बना के रखा उन्होंने, सांचा समझते हो आप, सांचा क्या होता है कि उसके अंदर जो भी डालोगे वो वैसा बन जाएगा। तो लड़की होगी तो लड़की के लिए एक सांचा बना दिया, लड़की को रोना नहीं है, मतलब लड़की रो सकती है, लड़कियां कमजोर होंगी, लड़कियों को पिंक कलर पसंद होगा, एक कुछ फिक्स कर दिए हैं पैरामीटर्स और उस हिसाब से एक लड़की बन जाती है। चलो ये लड़की बन गई कंप्लीट, ठीक है। अब लड़का है तो लड़के के लिए पैरामीटर्स बना दिए, लड़के को स्ट्रांग रहना है, रोना नहीं है, ये सारी चीजें, और वो उसके पैरामीटर बन गए। उसको इकोनॉमिकली डिपेंडेंट होना पड़ेगा, मजबूत होना पड़ेगा, सारी चीजें वो लड़के के पैरामीटर हो गए। अब ये छोटे बच्चे और छोटी बच्चियों को बचपन से ये सारी चीजों में मोल्ड किया जाता है ताकि वो इन्हीं चीजों के हिसाब से बड़े होते होते एक मैन और एक विमेन बन जाए। आ गया समझ में? तो ये सोसाइटी है जो क्या करती है, डिफरेंशिएट, डिफरेंशिएशंस क्रिएट करती है, ठीक है, इनइक्वालिटीज को जन्म देती है। जैसे girls need to talk softly, boys need to tough, ये भी एक प्रचलित प्रथा है, ठीक है। बॉयज डोंट क्राई, क्यों भैया लगेगी तो रोएँगे, लड़के भी रोएँगे, लड़के क्यों नहीं रो सकते बताओ, ठीक है। Difference in the work, difference in the work जो मैंने बताया कि काम के प्रोफेशन के भी अलग अलग आप डिफरेंशिएशंस कर देते हो। अब क्या होता है, ये सारी तरह से हमने दोनों एग्जाम्पल देखने के बाद कंक्लूड किया कि जो भी होता है वो सोसाइटी में होता है। Clear? The way of telling children that they will have different future, और इन सारी चीजों के थ्रू, जैसे हम देखते हैं कि हाँ टॉयज के थ्रू, ठीक है, उनके बिहेवियर के थ्रू समझाया जाता है कि लड़के और लड़कियों के डिफरेंट फ्यूचर होने वाले हैं। अगर जनरलाइज करें, एक नॉर्मल मतलब एवरेज निकाले तो क्या डिफरेंट फ्यूचर होंगे कि लड़के को घर चलाना है, बाहर से पैसा कमा के लाना है, लड़की को घर चलाना है, घर में ही अंदर रह के बच्चों का ध्यान रखना, ये करना है। ये उनके फ्यूचर कोर्स जो है इस तरह से सेट कर दिए जाते हैं। तो ये सारी चीजें हमने पढ़ी growing up male in Madhya Pradesh in 1960s इस टॉपिक में। अब यहां तक किसी को किसी प्रकार के कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. हमने दोनों चीजें पढ़ ली, समोआ और मध्य प्रदेश, कंपैरेटिव स्टडी डेवलप करी है। तो चैप्टर में यही बताया गया, जैसे चैप्टर है हमारा growing up as boys and girls, तो आपको समझ में आया कि अलग अलग एरियाज में अलग अलग तरह से ग्रो करें। और इसके पीछे का कारण क्या है, तो कारण अगर एक वर्ड में हम समअप करें तो सोसाइटी, सोसाइटी कारण है कि सोसाइटी जैसे परसीव करेगी बच्चे वैसे बड़े होंगे, ठीक है। ये सारी चीजें हमने पढ़ी है। अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम एक स्टोरी और पढ़ेंगे जिससे आपको समझ में आएगा कि हम कैसे विमेन के द्वारा जो काम किया जाता है उसे वैल्यू ही नहीं करते, हम उसे क्या सोचते हैं कि हाँ ये तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कोई काम थोड़ी ना है। Clear? Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? कुछ नहीं, इस वीडियो में मैं आपको एक कहानी सुनाने वाला हूं। जी हाँ, जो चैप्टर हमने स्टार्ट किया है तो उसमें मैंने आपको क्या-क्या बताया कि किस तरह से लड़का और लड़की जब दोनों बड़े होते हैं तो उनके बीच में कहीं ना कहीं हम डिवीजन क्रिएट कर देते हैं, इनइक्वालिटीज क्रिएट कर देते हैं। मैंने आपको समोआ आइलैंड की कहानी सुनाई और मध्य प्रदेश की कहानी सुनाई। अब जो कहानी है, अब ये फ्रिक्शनल कहानी है, मतलब ये ऐसा कुछ एग्जिस्ट नहीं करता, लेकिन इसके थ्रू आपको समझ में आएगा कि कैसे इनइक्वालिटी एग्जिस्ट करती है मेन और विमेन के बीच में, किस तरह से हम जो विमेन के द्वारा काम किया जाता है उसे हम क्या करते हैं, डिवैल्यू करते हैं या फिर उसकी वैल्यू नहीं करते हैं, ठीक है। आइए समझिए। तो कहानी में जैसे जो टाइटल है आपकी बुक में जो कहानी का वो क्या है, My Mother does not work, मेरी मम्मी काम नहीं करती है। क्या ये बात सही है? इस कहानी से समझो, देखो, ठीक है। तो यहाँ पे एक बच्चा है, ठीक है, बच्चा भी आएगा, कहानी का जो कैरेक्टर है मेन, ठीक है, जिसके नाम से कहानी चल रही है, जैसे हरमीत, ठीक है। तो हरमीत की मम्मी के ऊपर एक कहानी है, क्लियर, जसप्रीत नाम है उनका। देखो तो अब एक लड़की जो है, ठीक, वो क्या बोलती है माँ we are going on, देखो अब एक चीज बता दूं और पहले क्लियर कर दूं आपको, हो सकता है यहाँ पे क्या लिखा है वो दिख ना रहा हो क्योंकि ये बुक की क्लिपिंग से ना सीधी, तो बुक आपके पास भी है तो बुक में आप स्टोरी खुद भी पढ़ सकते हो, बाकी मैं पढ़ के सुनाऊंगा आपको, देखो क्या है। तो माँ we are going on a school excursion, ठीक है, मतलब एक स्कूल ट्रिप पे जा रहे हैं, सैर पे जा रहे हैं ये लोग। तो Rosie ma'am needs volunteers, Rosie ma'am को वॉलंटियर्स चाहिए, तो वो वॉलंटियर्स में आप भी चल सकती हो क्या। अब ये बच्ची जो है, ठीक, सोला, सोनाली, ये बच्ची की जो मम्मी है, तो मम्मी क्या है, एक वर्किंग वुमेन है, क्योंकि वो वर्किंग वुमेन है तो अधिकतर टाइम नहीं दे पाती है ना, तो वो बोलती है कि आप क्यों नहीं चलती हो, आप हमेशा ऑफिस में बिजी रहती हो, मुझे आ, भी आपको लेके चलना है इस बार आ, स्कूल से जो ट्रिप जा रही है उस पर। तो वो फिर बच्ची ऐसा भी बोलती है कि हरमीत की जो मम्मी है तो वो तो क्या है हमेशा आ जाती है क्योंकि उन्हें कोई काम नहीं रहता है, वो काम नहीं करती ऐसे, because she does not work, ऐसा बोलती है। तो अब उसकी माँ जो है, तो आ, ये सोनाली की जो माँ है, तो सोनाली की माँ क्या कहती है कि Sonali how can you say that, ठीक है। अब सोनाली की मम्मी थोड़ा सा उसे कुछ सिखाना चाह रही है, तो सोनाली की मम्मी उसे बताती है कि बेटा तुम कैसे बोल सकते हो कि हरमीत की मम्मी कुछ काम नहीं करती है, क्यों? तो सोनाली की आर्ग्यूमेंट देती नहीं वो तो घर पे ही रहती है, वो क्या काम करती है, समझ लो। देखो बच्चे तार्किक शक्ति शक्ति जो होती है, मतलब जो लॉजिकल रीजनिंग होती है उसको एक तर, एक तरफ रख देते। बच्चे क्या सोचते हैं कि घर पर रहना मतलब कोई काम नहीं करना, उस तरह से वो इंटरप्रेट कर रहे हैं। खैर सोसाइटी ऐसी इंटरप्रेट कर रही है तो उनमें उसकी क्या गलती है, ठीक। अब क्या होता है तो Sonali how can you say that you know that Jaspreet aunty is up at 5 AM, सुबह 5 बजे उठना पड़ता है उन्हें, ठीक है, every day doing all the house work, वो पूरा काम करना पड़ता है, तो फिर आप ऐसे कैसे कह सकते हो कि काम नहीं करती है? Yes but that's not real work, it's just house work, ठीक है। तो अब देखो my mother does not work इस हेडिंग से रिलेट हुआ, तो क्या बताती है ये जो गुड़िया है, क्या नाम है, सोनाली है, तो सोनाली क्या कहती है कि नहीं वो तो कोई नया काम थोड़ी है, वो मतलब वो that's not real work, that's the house work, वो तो हाउस वर्क करती है, कोई रियल काम थोड़ी करती है जैसे आप ऑफिस जाके करती हो। तो अब सोनाली की जो माँ है, ठीक है, सोनाली मदर, इन्हें क्या लगता है, she she think that a lesson should be taught to Sonali and other children also. उन्होंने सोचा कि एक पाठ जरूर पढ़ाना चाहिए बच्चों को यहाँ पे कि किस तरह से वो हाउस वर्क को कोई काम नहीं समझते, ये गलत है। तो क्या होता है, वो सोनाली को लेके जसप्रीत के घर ही जाती है, मतलब हरमीत के यहाँ पे जाती है, ठीक है, सिंग्स हाउस, तो मतलब उनके घर पे आते हैं ये। अब क्या होता है, हर्षरण, हर्षरण जो लड़का है यहाँ पे, ठीक, हरप्रीत, तो हरप्रीत का आ, मतलब हरप्रीत जो है, तो हरप्रीत के घर पे आप आए हो, हरप्रीत के घर पे हरप्रीत के पापा जो है हर्षरण, तो हरप्रीत के पापा, पापा से आ, जो सोनाली की मम्मी है ना, वो क्या कहती है, Sonali thinks that your wife is not a working person. Sonali ऐसा लगता है सोनाली को कि आपकी वाइफ एक वर्किंग पर्सन नहीं है। तो आ, सोनाली की मम्मी जब ये कहती है तो हर्षरण भी हंसने लगते हैं और वो बोलते हैं, आ, मतलब वो कुछ नहीं बोलते, वो हंसते हैं। उतने में आ, जो सोनाली का फ्रेंड है, ठीक है, हरप्रीत, बहुत सारे कैरेक्टर आ गए, कंफ्यूज नहीं होना है, हरप्रीत और सोनाली दोनों क्लासमेट हैं एक तरह से। तो हरप्रीत क्या कहता है कि but isn't that correct aunty, my mother is a housewife, housewife, she does not work, ठीक है, my mother is a housewife, she, she does not work, वो काम कहाँ करती है। तो अब क्या होता है देखो, then Jaspreet why don't you just relax and let them manage everything for a change, ठीक है। तो अब क्या होता है, सोनाली की मम्मी ने सोच लिया कि भैया मेरी ही लड़की गलत नहीं सोचती है तो इनका लड़का भी गलत सोच रहा है कि मम्मी कुछ काम नहीं करती है। तो, अ, जो हरप्रीत की मम्मी है उनका नाम क्या है, जसप्रीत, पंजाबी नेम साउंड सिमिलर, ठीक है। तो क्या होता है, तो जसप्रीत जो है, तो जसप्रीत को सोनाली की मम्मी क्या एडवाइस देती है कि जसप्रीत क्यों ना तुम एक दिन आराम कर लो, इन्हें खुद से काम करें तो एक चेंज आएगा, इन्हें समझ में आएगा कि तुम क्या काम करती हो, ठीक है। और बच्चे खुश हो जाते हैं, बच्चे बोलते हैं ये बढ़िया है, ठीक है, what a fun, अब हम कल क्या करना है, पापा के साथ मिलकर पूरा काम करने वाले हैं। पापा को उधर अलग चिंता हो गई कि अरे बाप रे बाप, सिर पे क्या आ गया, टेंशन आ गया एक, ठीक है। अब देखो क्या, चलो अगले दिन, अब अगले दिन सुबह सो के उठते हैं, next morning seven thirty A M. अब क्या होता है, ओ God, look at the time, साढ़े सात बज गया, वेयर is my breakfast, मुझे जाना है। तो अब जो अंकल हैं सिंह अंकल, उन्हें क्या होने, हरसरन अंकल जो हैं, तो उन्हें क्या होने लगा कि अब मुझे तो जाना है जल्दी, ब्रेकफास्ट नहीं बना अभी तक, ठीक है, breakfast, why aren't the children ready, बच्चे भी अभी तक तैयार नहीं हुए स्कूल जाने के लिए। तब जसप्रीत क्या बड़े आराम से चिल्ड वे में बोलती हैं, जो हरप्रीत की मम्मी है वो क्या कहती है कि how would, uh, how would I know, ठीक है, I am on strike, मैं तो आज स्ट्राइक पे हूं, मैं कल बताया था ना जैसे सोनाली की मम्मी आई थी तो, तो मैं आज रेस्ट लेने वाली हूं, आज काम सभी तुम्हें करना है। और साथ ही साथ में जो उनकी डोमेस्टिक वर्कर है, जो उन्होंने एडिशनल हेल्प के लिए बुलाया था, जिसे मंगला, ठीक है, मंगला उनके यहाँ जो मेड आती थी, तो मंगला भी नहीं है आज, तो मंगला भी छुट्टी पे, करो काम खुद से। अब क्या होता है, ओहो, आ, मतलब इधर बस भी आ गई ना, हॉन्ग हॉन्ग, मतलब बस आ गई, स्कूल बस। तो हरप्रीत के पापा क्या बोलते हैं कि स्कूल आ गई है, स्कूल बस आ गई है, अभी तक तुम तैयार नहीं हो, इधर ब्रश ही कर रहा है बच्चा, ठीक है, तो बोलता है कि मुझे ही छोड़ना पड़ेगा इनको। तो इस तरह से आप उनको समझ में आया कि काम क्या होता है। आप जिसे सोचते हैं कि हाउस वर्क कोई काम नहीं होता, My Mother does not work, ठीक है, तो ये चीज क्या थी, गलत थी उनका सोचना। फिर क्या होता है, वो जाने लगते हैं स्कूल, तो but what about the kids lunch boxes, बच्चों ने तो अभी लंच ही नहीं बनाया है, लंच ही नहीं कर रखा है। तो पापा बोलते हैं कि आज बच्चों को कैंटीन वैंटीन से पैसे दे देंगे, खा लेंगे। तो जब कार में बैठे रहते हैं तो पापा बोलते हैं कि मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा, तो बच्चे बोलते हैं मम्मी ने पहले ही दे दिया हमें, ठीक है, मम्मी देखो कितना ध्यान रखती है। अरे स्टोरी स्टोरी अपनी जगह है, लेकिन उसके पीछे का वो भी समझो आप थोड़ा सा, आ, उस, उसमें जो छोटे छोटे एंगल्स है ना, एक डायरेक्टर के पर्सपेक्टिव से देखो स्टोरी को। तो अब क्या होता है कि इस तरह से बच्चे बोलते हैं कि मम्मी ने पहले ही पैसे दे दिए, सारी चीजें हो गई है। अब क्या होता है, शाम को जब वो वापस आते हैं तो वापस आ गए शाम को कौन, हर्षरा अंकल जो है वो वापस आए। वापस आने पे क्या होता है, I am exhausted, मैं बहुत बुरी तरह से थक चुका हूँ, how about some tea, तो बोलते फिर बोल गए मैं तो स्ट्राइक पे हूँ, टी बनाओ खुद से, क्लियर, तो खुद से टी बनाओ। तो वो चाय बनाने के लिए जब जैसे अंदर घर में एंटर करता देखते हैं, वो ऐसा बोलते हैं कि कोई तूफान उफान आया था क्या घर में, कितना अस्त व्यस्त हो गया, ठीक है, सारी चीजें इधर उधर फैली हुई है। तो आ, फिर जसप्रीत क्या बोलती है, जसप्रीत बोलती है अच्छा तुम्हें ऐसा लगता है कि जब तुम ऑफिस से घर आते हो तो सुबह जैसा छोड़ के गए थे वैसा ही घर रहेगा। दिन भर में बच्चे घर को क्या कर देते हैं, जैसा घर आप सुबह देखते हो उसका पूरा ठीक उलट कर देते हैं, बच्चे हैं ये, ठीक है, और बच्चे भगवान का दूसरा रूप होते हैं ऐसा सुना था, लेकिन यहाँ पे घर पूरा पलट दिया उन्होंने, तो किसका डैश का दूसरा रूप होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जसप्रीत एक मतलब क्या कह सकते हैं जेनरस वे में क्या कहती हैं, अच्छे से बोलती हैं कि तुम जैसा सोचते हो कि सुबह छोड़ के गए थे घर वैसे ही रहेगा क्या, क्योंकि घर पूरा फैला हुआ था और ये दिन भर काम कौन करता है, घर साफ रखना, व्यवस्थित रखना, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं माँ का एक काम होता है। ठीक, अब क्या होता है उसके बाद में ये सब परेशान हो रहे हैं। हरमीत जो है तो Harmeet where on the earth are the tea leaves, तो जो चाय बना रहे हैं सिंह अंकल, तो वो अपने बेटे से पूछते हैं कि चाय पत्तियां कहाँ रखी है भाई, ठीक है। तो अभी अंदर से मतलब मनी मन में और मुस्कुराते हुए सोचती हैं, बोलती हैं कि मैं तो इन्हें अभी बताना भूल ही गई कि शाम को चाचा जी चाची जी आ रहे हैं डिनर पे, उनकी भी तैयारी करना है तुम्हें। तो इस तरह से अभी जो एक सुंदर सी स्टोरी बहुत आ, आ, कह सकते हैं ना, एक बहुत बारीकियों के साथ में जो क्राफ्ट की गई है आपकी बुक में, ये स्टोरी आपको बताती कि अधिकतर हम सोसाइटी एज ए सोसाइटी हम क्या सोच के चलते हैं। हम ये सोच लेके चलते हैं कि जो घर में एक माँ होती है तो माँ का काम क्या है, माँ का काम कुछ नहीं है। अगर वो हाउसवाइफ है तो हम ये सोचते हैं कि उनका काम कुछ नहीं है। हम क्या बोल देते हैं, कोई यूजुअली हमसे पूछता है, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि आपकी मम्मी क्या करती है, तो हम बोलते हैं कुछ नहीं करती, मम्मी तो हाउसवाइफ है, मम्मी बहुत कुछ करती है। आया समझ में? तो इस तरह से हमें क्या करना होगा कि हाउस वर्क को वैल्यू करना सीखना होगा। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम यही चीज पढ़ने वाले हैं। क्लियर? यहां तक किसी प्रकार के डाउट है, feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वैल्यूइंग हाउस वर्क, ये टॉपिक है आपका। अब देखिए, पिछले वीडियो में मैंने आपको हरमीत की मम्मी की कहानी सुनाई है, ठीक है। हरमीत मदर की जो हमने स्टोरी देखी उसमें क्या माना जाता है कि एक हाउसवाइफ जो होती है वो काम नहीं करती, ये प्रिज्यूम किया जाता है, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि वो घर पे रहती है। अब जैसे अधिकतर क्या होता है, यूजुअली हम बच्चों से जैसे बात करते हैं, बच्चे हैं ना, अभी उन्हें समझ में नहीं आती ये चीजें। हम पूछते हैं अच्छा आपके पापा क्या करते हैं, तो बताते हैं कि पापा इंजीनियर है, डॉक्टर है, जो भी है, ठीक है। तो पापा काम करते हैं। मम्मी क्या करती है, तो आप क्या बोलते हैं, बच्चे ऐसा बोलते हैं मम्मी कुछ नहीं करती, मम्मी घर पर रहती है, जिनकी मम्मी हाउसवाइफ होती है। तो अब कुछ नहीं करती है बोलने से पहले हमेशा हम सोचेंगे, क्यों? क्योंकि मम्मियां बहुत कुछ करती है। हाउस वर्क जो है तो हाउस मेकर होती है ना, वो उनके बिना घर चल सकता है क्या? नहीं चल सकता है ना। तो उस सेंस में इस चीज को ध्यान रखना है आपको कि मम्मियों का जब काम होता है बहुत ज्यादा होता है। अब टॉपिक क्या है हमारा, वैल्यूइंग हाउस वर्क। अब ये जो हाउस वर्क है इसकी वैल्यू की जाती है कि नहीं की जाती, पहले ये बताओ मुझे। तो वैल्यूइंग हाउस वर्क मतलब क्या है कि हम ये प्रिज्यूम करके चलते हैं कि ये उनकी नेचुरल रिस्पॉन्सिबिलिटी और हम उस चीज को वेटेज नहीं देते, हम ये सोचते हैं कि ये तो उनका काम है। लेकिन एक पल के लिए सोचो, यही काम अभी मैं आपको आगे बताता हूं, चलो देखो स्टार्ट करते हैं हम। Relate with the story of Harmeet family. मैंने आपको बताया कि हरमीत की फैमिली में जब उन्होंने देखा कि यार भैया बहुत काम करती है महिलाएं भी, ऐसा नहीं है कि घर में अगर माँ हाउसवाइफ है तो उसका मतलब ये नहीं कि वो कुछ काम नहीं करती है, ठीक है। मतलब इस सेंस में नहीं बोलोगे कि वो काम पे नहीं जाती है, उनका काम बाहर जो काम पे पैसे कमाने जा रहा है उससे भी ज्यादा होता है, टेक्निकल होता है। टेक्निकल इन द सेंस क्या होता है कि इतने सारे काम एक साथ चलाना, वो किसी टेक्निकल काम से कम है क्या? नहीं है, ठीक है। तो हम ये कंसीडर करते हैं, और हरमीत की स्टोरी में भी हमने ऐसे देखा कि house work is not real work, उन्हें ऐसा लगता था। लेकिन जब बाद में उन्होंने चीजों को ऑब्जर्व किया, फील किया, तो उन्हें समझ में आया कि नहीं नहीं यार, हाउस वर्क भी एक तरह का रियल वर्क, एक बहुत हार्ड वर्क होता है, ठीक है, जो मां करती है घर में। क्लियर?
अब क्या होता है कि अक्रॉस the world ये नोशंस है, मतलब सिर्फ इंडिया से ही मतलब नहीं और इस चीज में पूरी दुनिया में ऐसा सोचा जाता है क्या कि house work, care giving task, looking after the family, ये सारे रोल किसके होते हैं? विमेन के होते हैं। केयर गिविंग टास्क मतलब क्या, जैसे ऐसा प्रिज्यूम किया जाता है कि अगर बच्चा हुआ है, सुनो समझना इस चीज को गहराई से समझना, अगर एक बच्चा पैदा होता है तो क्या माना जाता है कि बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेने वाला है? मां बच्चे को संभालेगी। क्यों? बच्चा तो दोनों का है ना, पिता का भी और मां का भी है। तो उस सेंस में हम सिर्फ पूरी केयर गिविंग की जो टास्क है वो वुमेन के ऊपर कैसे डाल सकते हैं, सोचो एक मिनट के लिए, ठीक है। चलो ठीक है, वो डाल दिया आपने, हाउस वर्क का भी पूरा लोड डाल दिया कि घर का पूरा काम भी किसे संभालना है, महिला को संभालना है। फिर क्या है, लुकिंग आफ्टर द फैमिली, बच्चे हैं वो तो ठीक, उसके बाद में क्या है, दूसरे भी जो फैमिली के, तो हस्बैंड है, अगर हस्बैंड जैसे इन लॉज हैं तो मान लो ससुर सास, सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन संभालने वाला है, एक महिला संभालने वाली है। क्लियर? चलो बहुत काम कर रही है। अब इस काम को अगर आप रिकॉग्नाइज करोगे तो कितनी अच्छी सोसाइटी होगी ना, मतलब हम रिकॉग्नाइज करें कि हाँ वो भी एक इंपॉर्टेंट काम कर रही है, ऐसा नहीं कि सिर्फ जो बाहर कमाने जा रहा है वही काम कर रहा है, ठीक है। हम उस, हमें उस चीज की वैल्यू करना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है, but the work that women do within the home is not recognised as work, ठीक है। जो महिलाएं घर में जो काम कर रही हैं उस काम को काम की तरह रिकॉग्नाइज ही नहीं किया जाता है। कैसे? तो उस काम को क्या माना जाता है, उस काम को ऐसे कंसिडर किया जाता है कि आ, महिलाओं के द्वारा जो काम किया जा रहा है ये क्या है, ये तो उनकी, ये तो उनका, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये सोच के बैठ जाते हैं हम कि ये काम तो महिलाओं को करना ही करना है, ठीक है। Considered as natural responsibility of women, हम महिलाओं की नेचुरल रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हैं कि ये काम तो महिलाओं को करना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि काम क्या है, उनका घर संभालना तो उन्हीं का काम है। अगर बच्चे पैदा हुए हैं तो बच्चों की देखरेख करना किसका काम है, महिला का काम है, मां का काम है, ये सोच के चलते हैं हम, ठीक है। ये क्या है, ये फंडामेंटली रॉन्ग है सोसाइटी में, फंड, एक मतलब फंडामेंटल रॉन्ग कह सकते हैं। यहाँ पे अगर थिंकिंग की बात की जाए तो ये फंडामेंटल कहीं ना कहीं जो सोसाइटी के फाउंडेशन है उसी में गड़बड़ है यहाँ पे। क्यों? क्योंकि यहीं से इनइक्वालिटी एग्जिस्ट होती है। कैसे? अगर आप ये मान लोगे कि महिलाओं के द्वारा ये काम जो किया जा रहा है इसकी कोई वैल्यू नहीं है तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो हमेशा उस काम को आप डिवैल्यू ही करोगे, आप उसे फॉर ग्रांटेड ले लोगे। और एक पल के लिए ऐसा सोचो बस कि आपके साथ में माँ नहीं है, फैमिली में नहीं है, मान लो बाहर गई हुई है और सारा काम अब आपको करना पड़ रहा है, तब आप क्या बोलेंगे कि यार दो दो काम करना पड़ रहे हैं, ऑफिस का काम भी कर रहे हैं, घर का काम भी कर रहे हैं, स्कूल भी हम भी खुद ही जा रहे हैं, तैयार भी हो रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, तब आपको समझ में आएगा, है ना। तो जैसे एक एडवर्टाइजमेंट भी है ना बहुत अच्छा, किसका एक एडवर्टाइजमेंट है, एक अमिताभ बच्चन का बहुत पहले एडवर्टाइजमेंट आता था, अब तो शायद पता नहीं आता कि नहीं आता है। तो वो उसमें बताता है कि विमेन की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है उसे हमें रिकॉग्नाइज करना चाहिए, ऐसा नहीं कि वो कुछ काम नहीं कर रही है, ठीक है। Does not have to be paid for and society devalues this work. अब जैसे मैंने आपको ये लिंक समझाई पूरी, तो इसे समझना, महिलाओं के काम को काम नहीं माना जाता है, ऐसा माना जाता है कि उनकी नेचुरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और नेचुरल रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके चलते हम क्या करते हैं, उसके चलते हम ये सोच लेते हैं कि उनके इसके लिए उन्हें पैसा देने की जरूरत थोड़ी ना है, ये तो उनकी नेचुरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कभी ऐसा हुआ है कि आपकी मम्मी ने आपके लिए टिफिन बनाया, लंच बनाया, और आप मम्मी से बोलते हैं लो पचास रुपए आज के लंच के पैसे, ऐसा होता है क्या? नहीं, वो आउट ऑफ लव करके देती है, लेकिन हम क्या करते हैं उस चीज को डीवैल्यू कर देते हैं। अब हेडिंग से रिलेट करो, वैल्यूइंग हाउस वर्क, तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे हाउस वर्क को वैल्यू दे रहे हैं, नहीं दे रहे हैं और उस चीज को वैल्यू देने की जरूरत है, क्योंकि उनका नेचुरल, उनकी नेचुरल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, वो आउट ऑफ लव कर रही है। तो हमारा भी क्या है, एक कर्तव्य बनता है छोटा सा कि हम उस चीज को अप्रिशिएट करें, रिकॉग्नाइज करें कि हाँ हाउस वर्क भी एक काम है। क्लियर है? ये सारा सब कुछ हमने इस वीडियो लेक्चर में पढ़ा। अभी एक चीज आप यहां पे ये भी समझ लो, देखो यही चीज अगर आप किसी और से करवाते हो, मतलब आप एक मेड हायर करते हो अगर, तो मेड के लिए तो आप पैसा दोगे, लेकिन आप वही काम खुद की मम्मी कर रही है तो आप पैसे नहीं देते हो ना। तो इससे रिकॉग्नाइज करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट थी जो मैंने आपको बताया वैल्यू, वैल्यूइंग हाउस वर्क में। I hope you got the concept, समझ में आई चीजें क्या है, क्लियर। अब हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में जो मैंने आपको मेड वाली कहानी बताई, तो डोमेस्टिक वर्कर्स से जुड़ा हुआ कुछ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं, किस तरह से उनके ऊपर डबल बर्डन रहता है, सारी चीजें नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे lives of domestic workers. Domestic workers की लाइफ को पढ़ने वाले हैं। डोमेस्टिक वर्कर्स कौन होते हैं? तो जैसे अधिकतर जो घर के हाउस होल्ड चोर्स होते हैं उन्हें संभालने के लिए हम क्या देखते हैं कि हम एक डोमेस्टिक हेल्पर को ले लेते हैं, ठीक है, तो वो डोमेस्टिक वर्कर कहलाते हैं। जैसे मेड हो गई, ठीक है, मेड्स क्या हो गई आपकी, डोमेस्टिक वर्कर हो गई है। अब देखिए पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया कि किस तरह से हम हाउस वर्क को वैल्यू नहीं देते हैं। वही हाउस वर्क अगर कौन कर रहा है आपके घर में, आपकी माँ कर रही है, तो आप उस चीज को क्या सोचते हैं कि ये तो फॉर ग्रांटेड, ये उन्हीं का काम है, मतलब ठीक है, ये हम उनकी नेचुरल रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ लेते हैं, चलो ठीक है। लेकिन यही चीज आप किसी और से करवाते हैं तो आप उसे पे करते हैं। जैसे डोमेस्टिक वर्कर्स जो होते हैं, जो मेड आती है आपके घर में, तो आप उन्हें क्या करते हैं, पैसे देते हैं इस चीज के, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि आप उन्हें पैसे दे रहे हैं तो उनके बहुत मजे हैं वो काम करने में, ठीक है, उनकी लाइफ को भी हमें समझना होगा। लाइफ ऑफ डोमेस्टिक वर्कर्स में हम यही सारी चीजें पढ़ने वाले हैं, क्लियर। तो जैसे हमने जो स्टार्टिंग में स्टोरी पढ़ी थी हरमीत फैमिली, तो उसकी कहानी में हमने देखा था कि हाउस होल्ड वर्क कौन कौन करता था, तो हरमीत की मम्मी जो थी जसप्रीत और उनकी एक डोमेस्टिक हेल्पर मंगला, जैसे उन्होंने बोल दिया था ना कि आज तो मंगला भी छुट्टी पे है, तो इस तरह से ये दोनों मिलकर पूरे घर का काम संभालते थे। अब चलो ठीक है, जसप्रीत क्या है, जसप्रीत आउट ऑफ लव वो काम कर रही है अपने हस्बैंड के लिए, अपने बच्चों के लिए। लेकिन मंगला क्या है, मंगला जो काम करने आती थी जसप्रीत के यहाँ, तो वो पैसे से काम करती थी। लेकिन अब जब देखो ये डोमेस्टिक वर्कर जो है, तो डोमेस्टिक वर्कर ऐसा नहीं कि बहुत करोड़ों का पैकेज है इनका कि यहाँ काम पे आ जाओ बहुत सारे पैसे मिलेंगे। डोमेस्टिक वर्कर्स को बहुत ज्यादा हार्डशिप फेस करना पड़ती थी। कैसे, वो मैं समझाता हूं। देखो तो in towns and cities people usually employ domestic workers, ठीक है। तो टाउन्स और सिटीज, अधिकतर गांव में फिर भी डोमेस्टिक हेल्पर्स का जो कंसेप्ट रहता है वो उतना नहीं है, लेकिन टाउन्स और सिटीज में लोग क्या करते हैं, डोमेस्टिक हेल्पर्स को, डोमेस्टिक वर्कर्स को अपने साथ में रखते हैं घर का कामकाज जो रहता है उसमें हाथ बटाने के लिए, ठीक। अब क्या होता है, तो इन लोगों का काम क्या होता है डोमेस्टिक वर्कर्स का, sweeping clean, sweeping and cleaning, washing clothes and dishes, cooking, looking after young children और दी एल्डरली, ये सारे काम दिए जाते हैं डोमेस्टिक वर्कर्स को। यूजुअली क्या होता है कि घर में जो जितना भी काम रहता है, घर में जो हाउसवाइफ रहती है उसके ऊपर जो बर्डन रहता है, तो उस बर्डन को कम करने के लिए डोमेस्टिक वर्कर्स को हायर किया जाता है। अब कौन होते हैं डोमेस्टिक वर्कर? तो अब देखो यूजुअली हम क्या करते हैं, एक इमेज बना लेते हैं कि डोमेस्टिक वर्कर मतलब मेड, मेड जो है तो वो एक विमेन है, बस हम अधिकतर विमेन से जोड़ देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। डोमेस्टिक वर्कर्स की जब बात करते हैं तो विमेन भी होती है डोमेस्टिक वर्कर, बॉयज भी होते हैं। आपने जैसा देखा होगा तो क्या होता है, अधिकतर लोग लड़कों को भी अपने यहाँ डोमेस्टिक वर्कर, डोमेस्टिक हेल्पर की तरह रख लेते हैं। जैसे एक छोटू होता है, अधिकतर आपने मूवीज में और एडवर्टाइजमेंट्स में देखा होगा क्या, जिसका काम होता है दूध लाना, दूध का पैकेट बाहर से, सब्जियां लाना, इस तरह के काम के लिए आप देखा, आपने देखा होगा तो डोमेस्टिक हेल्पर में बॉयज को रख लिया जाता है। एंड बॉयज एंड गर्ल्स भी, ठीक है, यहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता है। तो boys and girls are employed as workers, clear है। अब क्या होता है, डोमेस्टिक वर्कर्स जो होते हैं, तो डोमेस्टिक वर्कर्स के आप सिचुएशन समझने की कोश, कोशिश करना। अब मैंने आपको जैसे बताया तो ना कोई ऐसा भी नहीं कि बहुत ज्यादा पैसे मिल रहे हैं। डोमेस्टिक वर्कर की जो वेजेस होती हैं, जो उन्हें पैसा दिया जाता है, वो पैसा भी काफी कम होता है, वेजेस आर लो, ठीक है। काम जो करवाया जाता है तो बहुत मेहनत का काम करवाया जाता है। जैसे अब क्या और हमने काम देखा यहाँ पे, स्वीपिंग, क्लीनिंग, तो पूरा घर है अगर मान लो एक बड़ा सा भी, जैसे हम स्टोरी देखेंगे, स्टोरी ऑफ मेलानी, ठीक है, तो आ, मेलानी की कहानी में हम देखेंगे क्या कि तीन मंजिला एक घर है। अब वो तीन मंजिला घर को क्या पूरा ऊपर से नीचे तक साफ करना है, सारी चीजें करना, तो आप सोचो ना आप कितना मेहनत का काम होता होगा, ये मेहनत का काम होता ही है, क्लियर है। आ, काम मेहनत का होता है और कैसे काम होता है, तो ये स्टोरी एक मैं आपको सुनाता हूँ। जैसे एक दिल्ली की एक स्टोरी मिलानी की, तो वो जिनके यहाँ काम करती थी, तो वो जो मेम साहब थी, वो मेम साहब क्या थी, बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट थी, वो अपनी स्टोरी में बताती है जैसे, ठीक है, ये फोटोग्राफ आपकी बुक में दिए। तो वो बताती है क्या कि जहाँ पे वो काम करती थी, तीन मंजिला घर था। अब क्या होता है, उनका काम जो है तो सुबह पांच बजे से चालू हो जाता था। और मिलानी के अलावा भी वहां पे कौन थे, दो और लड़कियां थी जिन्हें काम पे रखा था। उन्हें सुबह क्या देते थे, एक, एक कप चाय दे देते थे, दो रोटी दे देते थे और दो से तीन रोटी नहीं देते थे, ठीक है। फिर उन्हें काम करना रहता था, काम बड़ा मेहनत का होता था, सफाई, खाना बनाना, ये करना, वो सारी चीजें। क्योंकि मिलानी का काम किचन में होता था, तो शाम का खाना जो रहता था तो वो जो लड़कियां थी दूसरी दो जिनका काम किचन में नहीं होता था, तो उन्हें एक दो रोटी ज्यादा दे दी जाती थी मिलानी के द्वारा, ठीक है। मिलानी जो थी तो वो मेम साहब के ऊपर बड़ा गुस्सा आता था उसे, क्यों? क्योंकि वो ह्यूमिलेट करती थी, कुछ भी काम पे चिल्लाना, ये सारी चीजें करना, तो इस तरह का एक स्ट्रिक्ट एटीट्यूड रहता था, ठीक है। सब ह्यूमन की तरह इन्हें ट्रीट किया जाता था, ठीक है। तो ये सारी चीजें बताती है और, और अपनी स्टोरी में फिर आगे भी बताती है, जैसे विंटर्स में क्या होता है कि विंटर्स में यूजुअली जो सरफेस रहती है, फ्लोर जो रहती है, तो वो बहुत ज्यादा कोल्ड हो जाती है और उस, उस कोल्ड फ्लोर पे ही क्या करना पड़ता था, इन्हें काम करना पड़ता था, स्लीपर्स भी इन्हें पहनने नहीं दी जाती थी। तो इस तरह से क्या है कि आप देखोगे डोमेस्टिक वर्कर्स की जो लाइफस्टाइल है तो वो क्या है, बहुत हार्ड होती है। अब देखो डबल बर्डन इनके ऊपर कहां बढ़ जाता है पता है, इन्हें पैसे कमाने के लिए दूसरों के घर में भी काम करना पड़ रहा है, साथ ही साथ क्या है, अब ऐसा थोड़ी ना कि ये अपने घर में दूसरी डोमेस्टिक वर्कर लगा लेंगे, इन्हें अपने घर का काम भी, अपने बच्चों का ध्यान भी रखना पड़ता है, अपने हस्बैंड के लिए खाना भी बनाना पड़ता है।
सारी चीजें वहां करना पड़ती है। और उसके बाद में क्या है, कहीं और भी जाके काम करना पड़ता है। और कहीं कहीं तो क्या होता है कि एक घर, दो घर, तीन घर, चार घर, कोई डोमेस्टिक वर्कर दो दो तीन तीन घरों में एक साथ काम करते हैं। तो उस तरह से क्या है, बहुत ये जो हार्डवर्क लिखा ना, ये मजाक में नहीं लिखा है, सच में मेहनत बहुत करना पड़ती है। क्लियर? आगे देखो क्या है। अब अगर जैसे हम देखें तो ये जो हाउस वर्क होता है, मैंने आपको बताया हाउस जो डोमेस्टिक हेल्पर्स होते हैं उनका काम भी बहुत ज्यादा होता है। और इन जनरल अगर हाउस वर्क भी देखा जाए तो भी बहुत मेहनत का काम होता है। अब आप बोलोगे मेहनत का काम कैसे होता है, तो सुबह उठने से लगा के खाना बनाना, साफ सफाई करना, डस्टिंग वगैरह, ये सारी चीजें, कपड़े धोना, ये एक इंसान अगर जो पूरा काम खुद कर रहा है तो आप दो मिनट के लिए सोचो उसके ऊपर कितना बर्डन हो जाता है। क्लियर है? अब क्या होता है, number of these task require heavy physical work, बहुत ज्यादा फिजिकल वर्क की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे अब क्या होता है रूरल एरियाज में, जैसे मैं आपको बताता हूँ कि पानी लाना रहता है सिर पर रख के, अब सिर पे रख के पानी लाना रहता है, दूर से कहीं पानी लाना है, तो अब ये मजाक का खेल नहीं है ना, आपको वहां पे हैंडपंप चलाना है, हैंडपंप चलाना तो पूरी जिमिंग हो जाती है वहां पे। क्लियर है? शहरों में अधिकतर क्या होता है, लोग जिम में जा रहे हैं और फिर जिम में जाके अपनी बॉडी को फिट कर रहे हैं। वहां पे क्या है कि ये ऐसा कह सकते हैं कि चॉइस नहीं है, ये उनका कंपल्शन हो गया कि उन्हें जिम, जिमिंग करना पड़ेगी, हैंडपंप चलाना पड़ेगा, पानी निकालना पड़ेगा। क्लियर है? अब क्या होता है, फेचिंग वाटर, ये मेहनत का काम हो गया। Rural area women and girl carry heavy loads of firewoods, लकड़ियां कलेक्ट करना, ठीक है। आज हम शहर में हमें क्या करना है, एक सिर्फ स्विच घुमाना है और स्टोव से स्विच घुमाओगे वैसे ही गैस निकलने लगेगी, आप उस पर खाना बना सकते हैं। लेकिन रूरल एरियाज में पहले लकड़ियों की व्यवस्था करना, ठीक है, जंगलों में जाना, वहां से लकड़ियां सारी अपने सिर पे लाद के लाना और फिर चूल्हा जलाना, चूल्हे पे खाना बनाना, तो संघर्ष बहुत ज्यादा है। क्लियर? फिर क्या होता है, tasks like washing clothes, cleaning and sweeping and picking up loads require bending, lifting, carrying. अब ये जितने भी काम होते हैं, जैसे कपड़े धोना है, साफ सफाई करना है, पोछा लगाना है, तो इसमें क्या होता है, इसमें आपको बहुत सारी फिजिकल मूवमेंट करना पड़ती है। क्या करना पड़ेगा, बेंडिंग, ठीक है, लिफ्टिंग, कैरिंग, उठाना है, यहां रखना है, वहां रखना है, यहां से वहां ले जाना है। तो ये सारे कामों में आप देख रहे हो कि फिजिकल वर्क तो रिक्वायर्ड है ही है। और एक चीज पता है क्या होता है, इंसान काम क्यों करता है, जैसे अब अभी आप जिस एज में हो, आज से 10 साल 15 साल तक आप बहुत मेहनत करोगे, क्यों और करना चाहिए आपको। ये 10-15 साल अगर आपने मेहनत कर ली ना, मतलब आपके टीनेज से लगा के आप थर्टीज तक अगर बहुत अच्छी रिगरस मेहनत करो, बस इस टाइम पीरियड में आप मेहनत करोगे तो आप आगे क्या कि, किस लिए मेहनत करो, ताकि आपकी थर्टीज के बाद का जो टाइम पीरियड है वो बहुत सिक्योर रहे, आप आराम से आसानी से चीजों को कर सकें, जी सकें अपना जीवन। लेकिन यहां डोमेस्टिक वर्कर्स के केस में वो चीज देखने को नहीं मिलती। क्यों? क्योंकि ये अपना पूरा टीनेज भी निकाल देते हैं मेहनत करते करते, थर्टीज तक भी मेहनत करते हैं, उसके बाद भी इन्हें मेहनत करना रहती है। कारण क्या है कि कोई ऐसा नहीं है कि इन्होंने एक बार मेहनत कर ली, जैसे आप पढ़ लिख के बहुत मेहनत कर लोगे तो आपको कल को जॉब मिलेगी, आपका लाइफ फिर कल धीरे धीरे आसान होते जाएगा। यहां पे लेकिन मरते दम तक क्या है, संघर्ष है। तो उस तरह से डोमेस्टिक वर्कर्स की लाइफ जो होती है वो बहुत ज्यादा क्या होती है, हार्ड होती है। फाइन। अब आगे क्या होता है देखो, standing for long hours in front of hot stoves. अब खाना बनाना भी तो आप बोलोगे खाने बनाने में कौन सी मेहनत है, वहां पे जब गर्मी निकलती है ना तो आप फैन भी नहीं चला सकते हो, और वहां पे जब इस तरह से क्या निकलने वाली है, बहुत ज्यादा गर्मी लगने वाली है, तो वो भी एक दिक्कत का आ, मतलब एक बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। फिर केयर गिविंग, बच्चों का ध्यान रखना, यह भी एक बहुत बड़ा टास्क होता है। क्लियर? दो मिनट के लिए पूछना अपने माता पिता से या फिर आपको किसी डोमेस्टिक हेल्पर ने अगर आपकी केयर की हो, तो आप बचपन में कितने शैतान हुआ करते थे और उस शैतान मतलब एक मिनट के लिए भी आप नजर हटी कि दुर्घटना घटी, वैसा वाला सीन रहता था, आप कहीं गिर जाओगे, कहीं कुछ हो जाएगा, तो पल पल आपका ध्यान रखना, सारी चीजें करना। Care giving is also not an easy task. Clear? अब house work plus outside work, ये तो मैंने आपको डोमेस्टिक वर्क की कहानी बताई। अब ये आउटसाइड वर्क जो है तो आप इसको वैसे समझ लो कि हाँ डोमेस्टिक वर्कर्स जो है तो उन्हें अपने घर का काम भी करना पड़ता, दूसरों के घर का काम भी करना पड़ता। अब फिर जो वर्किंग वुमेन होती है, ये चीज समझो, वर्किंग वुमेन मतलब क्या होता है कि कोई महिला है वो क्या कर रही है, बाहर कुछ काम कर रही है, जैसे मान लो किसी इंडस्ट्री में काम कर रही है या फिर कोई महिला है वो किसी एक टीचर का ही काम कर रही है, तो सोचो घर के दो बच्चे संभालना और फिर क्लास के जाके पचास बच्चे संभालना, सारी चीजें करना, तो अपने घर का काम और जो बाहर का काम है सारे काम मिला के अगर देखोगे तो क्या हो रहा है, मोर वर्किंग आवर्स। और उसमें भी आ, मतलब गलत बात क्या है कि ये ये वर्क को तो हम वैल्यू नहीं देते हैं, तो अगर दोनों को जोड़े तो उनके वर्किंग आवर्स कितने हो जाते हैं, पूरा जीवन काम करते हुए निकल जाता है। ठीक है, बाहर के लिए काम करो, घर के लिए काम करो, तो इस तरह से क्या होता है, बहुत विमेन का जो आप काम करने का तरीका है या फिर जो उनके द्वारा काम किया जा रहा है उससे अगर वैल्यू नहीं करते हो तो इस वीडियो लेक्चर को देखने के बाद में और चैप्टर में हमने आगे जितने वीडियो लेक्चर पढ़े, आपको ये समझ में आना चाहिए कि आपको अपने घर में जो महिलाएं काम कर रही हैं, ठीक है, वो चाहे आपकी माँ हो सकती है, चाहे आपकी बहन हो सकती है, सभी के काम की क्या करना है, वैल्यू करना है। कभी हाथ बटा के देखो, समस्या क्या होती है पता है? समस्या ये होती है कि हम अपनी लड़कियों को तो सशक्त करने में लगे हुए हैं कि हाँ उन्हें पढ़ाएंगे लिखाएंगे और उन्हें अपने पैरों पे खड़ा करवाएंगे, ये बहुत बढ़िया है, समाज को करना चाहिए, लेकिन हम कहीं ना कहीं लड़कों को पीछे छोड़ देते हैं। कैसे? हम लड़कों को ये नहीं बताते कि उन्हें सिर्फ पैसा ही नहीं कमाना है, उन्हें लड़कियों के साथ में, क्योंकि कल को जाके ये लड़के को भी शादी करना है, अपना घर बसाना है, और फिर एक इक्वल फुटिंग पे क्या करना होगा, दोनों को आगे बढ़ना होगा। तो हम लड़कों को ये नहीं सिखाते कि उन्हें ऐसे नहीं रहना है कि वो लड़कियों से आगे, हाउसवाइफ जो है उनकी अगर वाइफ है तो वो पीछे है, ठीक है, दोनों को साथ में आगे बढ़ना होगा। हम जितना लड़कियों को एंकरेज कर रहे हैं उतना ही लड़कों को भी हमें क्या करना होगा, सिखाना होगा, पढ़ाना होगा, सारी चीजें बताना होगा कि हाँ आपको हाथ में हाथ लेके चलना है। क्लियर? चलो अब देखो एक और डेटा यहाँ पे दिया है। डेटा क्या है, तो हरियाणा और तमिलनाडु दो स्टेट्स का डेटा है हमारे पास में। यहाँ पे बताया गया है कि विमेन जो है तो पेड वर्क कितने घंटे करती है और अनपेड वर्क कितने करती करती है, एक, आ, कितने घंटे करती है एक वीक में। तो विमेन का अगर देखें तो आ, हरियाणा में जैसे 23, 23 आवर्स और 19 आवर्स पेड वर्क करती है। मान लो अब डोमेस्टिक वर्कर हो सकती है वो, तो क्या कर रही है, किसी दूसरे के खेतों में काम कर रही है हरियाणा में अगर जैसे महिलाएं, तो 23 आवर्स उनका पेड वर्क होता है पर वीक, ठीक है। वहीं पे अगर आप अनपेड वर्क देखो तो अनपेड वर्क में क्या हो जाता है, 30 आवर्स हो जाता है हरियाणा में और तमिलनाडु में 35 आवर्स। तो अगर आप टोटल करते हो तो टोटल में देखो यहाँ पे क्या है, 35, 40, 50, fifty four, fifty four hours हो गई ये, क्लियर है। अब वहीं आप अगर किससे करोगे, मेल से कंपेयर करोगे तो मेल बाहर जरूर दिख रहा है आपको कि कितना ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, ठीक है, कितना मेहनत कर रहे हैं, मतलब कि पेड वर्क में 40 घंटे उनके वीक में निकल जाते हैं, लेकिन अनपेड वर्क में कितना घंटे देते हैं, बस 2 घंटे। जैसे यहाँ पे क्या होता है कि ये 35 आवर कैसे हो गए, आप सोचो 35 आवर ऐसे हो जाएंगे, खाना बनाना, साफ सफाई करना, कपड़े धोना, बच्चों का ध्यान रखना, सारी चीजें ये अनपेड है, ठीक है। और मेन, अगर जो देख, देखा जाए कि मेन का, तो मेन कितना अनपेड वर्क करते हैं, मुश्किल से कभी उन्होंने घर में कुछ पानी वानी दे दिया पेड़ पौधों को तो वो भी बहुत ज्यादा, क्लियर है। तो इस तरह से 4 घंटे, अब ये 44 ही हो रहा है, लेकिन हम क्या वैल्यू देते हैं कि ओहो ये तो बाहर फैक्ट्री में काम करने जाते हैं, ऑफिस पे काम करने जाते हैं, बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं। तो ये जो डिस्पैरिटी है ना, इस डिस्पैरिटी को समझना होगा हमें, और हमें क्या करना स्टार्ट करना होगा कि जो हाउस वर्क है उसकी वैल्यू करना स्टार्ट करना होगा। आया समझ में? So this was all about lives of domestic workers. ये सारी चीजें हमने इस वीडियो लेक्चर में पढ़ी। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Next video lecture में अगला टॉपिक पढ़ने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे विमेन्स वर्क एंड इक्वालिटी। इस चीज को हम पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। अभी तक जो हमारा चैप्टर था, इस चैप्टर में हमने क्या देखा कि बॉयज और गर्ल्स के बीच में डिस्पैरिटी एग्जिस्ट करती है, उन दोनों के बीच में इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है। अब आप प्रैक्टिकली अगर देखो उस चीज को तो हाँ इनइक्वालिटी है, और मैंने आपको थियोरेटिकली भी बहुत सारी अलग-अलग बातों से बताया इस चीज को। फिर मैंने आपको यह भी बताया कि किस तरह से घर में एक जो विमेन होती है उसके ऊपर कितना बर्डन होता है। बर्डन किस सेंस में, सबसे पहली गलती जो हम करते हैं तो हम हाउस वर्क को वैल्यू नहीं करते हैं। क्यों? वहां पे भी तो मेहनत लग रही है, हमें वैल्यू करना चाहिए, ठीक है। अब वो हो गया, उसके बाद में जो डोमेस्टिक वर्कर्स होते हैं, तो जैसे मेड हो गई, अब वो भी एक विमेन है, तो उसे अपने घर पे भी काम संभालना है, यहाँ पे भी काम संभालना है, और उनकी जो लाइफ होती है वो कितनी हार्ड होती है, ये भी मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया। अब जो हमारा लास्ट टॉपिक है, लास्ट टॉपिक क्या है? विमेन्स वर्क एंड इक्वालिटी। अब दिखती बात है कि महिलाओं का काम जो होता है तो आसान नहीं होता है। अब वो जब इतना मेहनत वाला काम कर रही है तो लेकिन उसके बावजूद भी उन्हें इक्वालिटी नहीं मिल पा रही है। कैसे नहीं मिल पा रही है, सारी चीजें मैं समझाऊंगा और क्या किया जा सकता है वो भी। हम सिर्फ प्रॉब्लम नहीं पढ़ेंगे, प्रॉब्लम बताना है कोई भी बता देगा, उसका सोल्यूशन भी डिस्कस करेंगे, जिस तरह से आपकी बुक में सारी चीजें दी गई है, ठीक। बुक में सब कुछ दिया रहता है, बस दिक्कतें हो जाती, समझ में नहीं आता जब पढ़ते हैं, तो चिंता की कोई बात नहीं है, मैं हूं आपके साथ, ठीक है। अब देखो क्या है विमेन्स वर्क। तो महिलाओं का जो काम होता है, ठीक है, larger system of inequality between men and women. महिलाओं का जो पूरा काम होता है तो उस काम को देखते हुए हम क्या देखते हैं कि एक लार्ज सिस्टम बना हुआ है, एक ऐसा पूरा का पूरा कह सकते हैं एक फॉर्मेट बना हुआ है जहां पे महिलाओं के काम को हमेशा पुरुष के काम से, ठीक है, विमेन के काम को हमेशा मेन के काम से क्या किया जाता है, अ, अ, मतलब नी, नीचे कंसिडर किया जाता है। ऐसा और कंसिडरेशन कैसी होती है, तो अंडर पेड भी होता है। जितनी पेमेंट एक मेल को दी जाती है, ये डेटा है, मैं हवा में नहीं बात कर रहा हूं, ठीक है, जितनी पेमेंट एक मेल को दी जाती है, उसके कंपैरिजन में विमेन को हमेशा, एक फीमेल को हमेशा क्या किया जाता है, अंडर पेड रखा जाता है, कम पैसे दिए जाते हैं। आ गया समझ में? और ये चीज आप छोटी मोटी इंडस्ट्री को छोड़िए, कहीं भी चले जाइए किसी भी इंडस्ट्री में, जैसे बॉलीवुड इंडस्ट्री में जाओ आपको वहां पे भी पता लगेगा मेल एक्टर को ज्यादा पैसे दे रहे हैं, फीमेल एक्टर को कम पैसे दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में आप दूसरे प्रोफेशन में भी जाओगे, अगर जैसे आप जाते हैं कहां पे ह्यूमन रिसोर्स वाले में, तो स्टडी बताती है कि जब human resource managers, male human resource manager hire किए जाते हैं तो उन्हें ज्यादा पे किया जाता है as compare to female human resource manager. तो ये सारी इनइक्वालिटीज कहां कहीं ना कहीं सोसाइटी में एग्जिस्ट करती है। क्लियर है? तो अब देखो क्या है, जब हमने देखा कि इनइक्वालिटी मेन और वुमेन के बीच में एग्जिस्ट करती है तो हमें क्या करना है, ये तो समस्या हो गई है, समाधान क्या होगा? समस्या का समाधान है, therefore it is required to establish equality, we are required to establish equality. Equality is the basic need of the hour, ठीक है, ये एक बेसिक नीड है समय की, हमें इक्वालिटी स्टैब्लिश करना पड़ेगी। What can we do in that? It has to be dealt with through actions, not just the level of, uh, not just at the level of individual or the family, but also by the government. ये शब्द वजन ला देता है। देखो क्या होता है, मैंने आपको समझाया अभी सारा सब कुछ, समझ में आया? बोलो हाँ। अब आपको समझ में आ गया, समझ में आने के बाद में ये तो तय हो गया कि इंडिविजुअल लेवल पे अब आप इस तरह की इनइक्वालिटी को टॉलरेट नहीं करोगे, प्लीज मत करना, ठीक है। मतलब क्या है कि इस तरह की इनइक्वालिटी होती है तो उस, बोलना कि ये गलत है और ऐसा नहीं होना चाहिए। आज आपकी फैमिली में देखते हो आप तो वहां पे बोलो कि ये गलत है, ठीक है। कल को आपकी फैमिली आप खुद एक बनाओगे तो वहां पे ये चीजें एग्जिस्ट मत करने देना। आपके बच्चे होते हैं, ठीक है, लड़के लड़की होते हैं, एक समान रखना सभी को, क्लियर है। सिर्फ क्लास में पढ़ के नंबर ले आना आसान है, लेकिन इस चीज को लाइफ में इंप्लीमेंट करोगे तब आपकी पढ़ाई सक्सेसफुल होगी, क्लियर। तो वही चीज यहाँ पे क्या होती है कि हम इंडिविजुअल लेवल पे, ठीक, it has to be dealt with through actions, not just at the level of individual. Individual level पे तो आप कर ही लोगे, मुझे पता है, लेकिन उसी के साथ साथ हमें क्या करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को भी इनिशिएटिव्स लेना पड़ेंगे कि वो इस इनइक्वालिटी को खत्म करें। आया समझ में? गवर्नमेंट को भी इनिशिएटिव लेना पड़ेंगे कि वो इस इनइक्वालिटी को खत्म करें। तो अब देखो क्या है, अब अगर आप बोलोगे गवर्नमेंट ने तो खत्म कर ही दी है, क्यों? क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक, हम कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा, हमारा जो संविधान है, जो लॉ बुक है हमारी, तो उस लॉ बुक में क्या है, उस लॉ बुक में आप देखोगे कि हाँ उसमें इक्वालिटी तो एक बहुत बेसिक प्रिंसिपल है। लॉ बुक में सबको इक्वल ट्रीट किया गया, सभी को क्या दिए गए, इक्वल राइट्स दिए गए। तो उस सेंस में हमारी लॉ बुक तो क्या है, बोलती है इक्वालिटी होना चाहिए, तो गवर्नमेंट का तो कोई काम ही नहीं बनता है, हमारे तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है, लॉज है कि हाँ इक्वली ट्रीट करना है, ये तो लॉज हैं, ठीक है, ऑन पेपर है, but what is the reality, हकीकत क्या है? हकीकत तो आप देखते हो घर में, ठीक है, हकीकत तो घर में क्या देखते हैं हम, सोसाइटी में देखते हैं, हमारे समाज में देखते हैं, हम पूरी कंट्री में देखते हैं कि लड़का और लड़की के बीच में डिफरेंशिएशन किया जाता है, ठीक है, और वो लड़के और लड़की के बीच का डिफरेंशिएशन बढ़ता जाता है। जब वो अडल्ट होते हैं तब भी डिफरेंशिएशन रहते हैं, तब भी उनके बीच में इनइक्वालिटी रहती है, जब वो कमाने लगते हैं तब भी उनके बीच में रहती है। एक फैमिली में भी हम देखते हैं पापा की बात को ज्यादा वजन दिया जाता है एज कंपेयर टू मम्मी, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है कि inequality between the sexes exist, ठीक है, तो ये तो एग्जिस्ट करती ही करती है।
मानते हो इस चीज को? अब देखो क्या है, तो अब सवाल ये आता है इसका सोल्यूशन क्या है। सोल्यूशन बताएंगे। सोल्यूशन बताने से पहले ये समझ लो सोल्यूशन निकल के आया है यहां से, जब हमने इस चीज को रिकॉग्नाइज किया, double burden of women's work. Double burden of women's work क्या होता है ये समझो। डबल बर्डन को देखो, ये इस कार्टून ने बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर दिया, मुझे कुछ बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप देख रहे हो अंकल जो है, तो अंकल के ऊपर क्या है, ठीक है, बोलोगे अंकल के ऊपर बाल नहीं है, वो तो दिख रहा है, लेकिन अंकल के हाथ में जैसे देखो तो अंकल के पास में ऑफिस का काम है, ठीक है। अब लेकिन यहां पे जैसे आप विमेन के पास देखोगे, आंटी जी के पास देखोगे, तो ऑफिस का काम और ऊपर से बहुत सारी डिशेस रखी है, बहुत सारी प्लेट्स रखी है। तो ये प्लेट्स क्या है, ऐसा नहीं कि ऑफिस वालों ने खाना खा के इन्हें दे दी कि जाओ साफ करके लाओ। ये मतलब ये कार्टून एक मैसेज देना चाह रहा है आपको कि ये डबल बर्डन है, उन्हें अपने ऑफिस का काम निपटाना है जो कि एक मेल के बराबर ही होगा, साथ ही साथ अपने घर का काम भी निपटाना होगा। क्यों? क्योंकि सोसाइटी ने तो मान के बैठा है, क्या सोसाइटी मान के बैठी कि घर के बर्तन साफ करने का काम किसका है, विमेन का है। देखो, और खास करके इंडियन सोसाइटी में हम ये मान के चल रहे हैं। अब धीरे धीरे बदलाव आएगा, जब आप पढ़ोगे लिखोगे तो चीजों को समझोगे, बदलाव आएगा, ठीक है। I am optimistic about that. अब क्या होता है, तो यही चीज होती है double burden of women's work. Double burden of women's work समझ में आया कि महिलाओं के ऊपर दो तरह के प्रेशर रहते हैं। अब इस सेंस में क्या है कि इनइक्वालिटी तो है भैया, मानना पड़ेगा। अब गवर्नमेंट क्या कर सकती है, जो हमने देखा कि गवर्नमेंट कैसे इस इनइक्वालिटी को खत्म कर सकती है, गवर्नमेंट ने क्या किया है। गवर्नमेंट को भी समझ आता है ना, जब आपको समझ में आ गया, मुझे समझ में आ गया, तो गवर्नमेंट तो हमसे ज्यादा समझदार है, नहीं है क्या बोल रहे हो, होना चाहिए, ठीक है। तो गवर्नमेंट तो हमसे ज्यादा समझदार है, तो उस सेंस में क्या है, गवर्नमेंट को भी ये चीजें समझ में आती है। और गवर्नमेंट ने क्या किया इस इनइक्वालिटी को खत्म करने के लिए, let let us have a look on that. तो taking this into consideration, government is taking positive steps to remedy the situation. Government positive steps ले रही है, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह में तो है तो वो है ही, लेकिन उसके अलावा गवर्नमेंट ने जैसे क्या किया, the government has set up anganwadis और child care centres in several villages in the country. Government ने क्या किया, आंगनवाड़ी वगैरह स्टैब्लिश कर दिए, ठीक है, चाइल्ड केयर सेंटर्स वगैरह स्टैब्लिश कर दिए। अब देखो आंगनवाड़ी चाइल्ड केयर सेंटर क्या होता है, इस तरह से एक एक विमेन होती है, उसे स्पेशली पे किया जाता है उस चीज के लिए, तो उन्हें काम दे दिया हमने, आशा दीदी वगैरह जो होती है, तो उन्हें हम क्या काम देते हैं कि गांव भर के जो बच्चे हैं वो आपके यहाँ आएंगे, आप उन बच्चों को क्या दोगे, थोड़ी सी शिक्षा दोगे। शिक्षा कैसी, थोड़ी सी मतलब क्या है, थोड़ी सी मतलब जो बेसिक लेवल की रहती है ना, ए बी सी डी, अनार आम, इमली, उल्लू, ऊन, ये सारी ये सारी चीजें क्या करना है, बच्चों को पढ़ाना है। और उसी के साथ साथ में आ, ये बच्चे यहाँ आएंगे तो इससे आपने विमेन के काम को कैसे आसान कर दिया। देखो हमने देखा अभी कि गवर्नमेंट भी रिकॉग्नाइज कर रही है विमेन के ऊपर डबल बर्डन होता है, तो अब जब आंगनवाड़ी वगैरह होंगी तो उसके चलते क्या होगा कि महिलाएं अपने घर का काम करेगी, तो उनके ऊपर से एक काम तो हमने कम कर दिया। कैसे कि गवर्नमेंट खुद बच्चों को नहीं संभाल सकती, तो गवर्नमेंट ने आंगनवाड़ी लगा दिए कि हाँ बच्चों को यहां पहुंचा दो और महिलाएं घर का काम अपना कर ले, तो कुछ तो काम कम हुआ। इस तरह से क्या है कि हमने रिकॉग्नाइज किया कि हाँ स्पेशल मेजर्स लिए जाना चाहिए ताकि जो इनइक्वालिटी उसे हम कम कर सकें, जो बर्डन है वुमेन के ऊपर उसे कम किया जा सके। तालियां बजा दो एक बार गवर्नमेंट के लिए, ठीक है। आगे क्या है देखो, the government has passed laws that make it mandatory, that makes it makes it mandatory for the organisations that have more than 30 women Employees to provide creche facilities, ये क्या होता है, एक तरह से किंडरगार्टन होता है, ठीक है। क्रेच फैसिलिटीज क्या होता है वो भी समझाता हूं। जैसे मान लो कोई एक इंस्टीट्यूशन है, ठीक है, कोई एक इंस्टीट्यूशन है, मान लो आपका स्कूल ही है, पता करना आपके स्कूल में है कि नहीं, तो आपका स्कूल है, आपके स्कूल में अगर 30 से ज्यादा फीमेल एम्प्लॉय हैं, ठीक है, ये क्या है, the government has passed the law that makes it mandatory for organisations that have more than 30 women, ठीक है, एम्प्लॉइज, विमेन एम्प्लॉइज 30 से ज्यादा होगी तो वहां पे क्या होना चाहिए, क्रेच फैसिलिटीज होना चाहिए, मतलब इस तरह से छोटा सा एक किंडरगार्टन होना चाहिए ताकि महिलाएं अगर काम पे आए, उनके बच्चे छोटे हैं, ठीक है, अब बच्चे छोटे कब तक है, तो बच्चे छोटे तो 10 साल तक रहते हैं कुछ बच्चे, किस सेंस में कि मम्मी का हर चीज में मम्मी होना है, उनको इस तरह से वो डिमांड करते हैं ना, तो बच्चों को खेल लगाने के लिए क्या है कि बच्चे अपना खेलते रहे, महिलाएं अपना काम करते रहे। अब जैसे मान लो आपकी कोई टीचर है, उनका छोटा बच्चा है 3 साल का या फिर 4 साल का है, अब 4 साल का है तो अब तो बेचारा स्कूल जाएगा, रोते गाते जैसे भी जाएगा, लेकिन उससे छोटा है 3 साल का है, 2.5 साल का है मान लो, तो वो क्या मम्मी के साथ आ जाएगा, मम्मी उसे क्या इस क्रच में छोड़ देगी, ठीक है, इस किंडरगार्टन में छोड़ देगी, बच्चा खेलता रहेगा, मम्मी अपना काम करते रहेंगी, फिर काम हो जाएगा जब दोनों खुशी खुशी घर चले जाएंगे। तो इस तरह से गवर्नमेंट ने क्या किया है कि हाँ महिलाओं के ऊपर जो बर्डन है उसे कम किया जा सके, ठीक है। और क्या चीज की है, देखो इनइक्वालिटी का कारण क्या है, इनइक्वालिटी का सबसे बड़ा कारण है, इस पॉइंट के साथ मैं बहुत ज्यादा एग्री करूंगा कि अगर आप सशक्त बना दोगे गर्ल्स को, फीमेल जेंडर को अगर आप सशक्त बना दोगे, एम्पावर कर दोगे उन्हें, एम्पावर कैसे करोगे आप, तो उन्हें एम्पावर कर सकते हो आप एक सही एजुकेशन के थ्रू, ठीक है। अगर एजुकेटेड रहेगी ना वुमेन, अपने पैरों पे अगर खड़ी हो सकती है वो, कैसे अपने पैरों पे कब खड़ी होगी, जब उन्हें हम एक मजबूत नींव देंगे, उन्हें सही एजुकेशन अगर प्रोवाइड कर दिया तो वो अपना खुद काम कर लेगी, अपना खुद इंडिपेंडेंट रह लेगी, बच्चों को भी संभाल लेगी, सब कर लेंगी, ठीक है। तो इस चीज पे ज्यादा फोकस करना था। तो प्रमोशन ऑफ गर्ल्स एजुकेशन, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट का गोल भी है, गोल नंबर 5, ठीक है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या है, यूनाइटेड नेशंस के द्वारा जो गोल की बात की गई है तो वहां पे जेंडर इक्वालिटी की बात करते हैं। और आप जेंडर इक्वालिटी कब इंश्योर कर पाओगे, जब आप एजुकेट करोगे विमेन को, मेन के बराबर आप उन्हें क्या कर दो, कर दोगे, एक पोजीशन पर लाके खड़ा कर दोगे। तो ये सारा सब कुछ मैंने आपको बताया, ठीक है, वुमेन्स वर्क एंड इक्वालिटी में। I hope ये चीजें समझ में आई हैं आपको कि जो लास्ट टॉपिक था, कंक्लूडिंग टॉपिक था, ये समझ में आना चाहिए कि कैसे विमेन काम करती हैं, किस तरह से उनके साथ में इनजस्टिस हो रहा है इनइक्वालिटी के फॉर्म में, और उस इनइक्वालिटी को ओवरकम करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया और हमें क्या करना है इंडिविजुअल लेवल पे। और आज इस चैप्टर को खत्म करते हुए आप सबको एक चीज ध्यान में रखना क्या है कि हमेशा हाउस वर्क को हम क्या करेंगे, वैल्यू देंगे। क्लियर है? इस चैप्टर को सिर्फ किताब तक सीमित मत रखना, अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करने की कोशिश करना। चैप्टर थ्योरी पार्ट पे होता है कंप्लीट, सारे टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, हर चीज को हम पढ़ चुके हैं। अब बचा क्या है, तो एनसीईआरटी सॉल्यूशंस। क्वेश्चन मेरे पास भी है, आपके पास भी है, आंसर मेरे पास है सिर्फ। तो आंसर्स को हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। यहां तक किसी प्रकार का कोई डाउट है, feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं? इस वीडियो में हम एनसीईआरटी सॉल्यूशंस को डिस्कस करेंगे, जिस चैप्टर को थ्योरी पार्ट पे पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं। कौन सा चैप्टर? Class 7th Civics का चैप्टर। चैप्टर है growing up as boys and girls. इस चैप्टर को हम कॉम्प्रिहेंसिवली थ्योरी पार्ट पे सारे टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, हर चीज को पढ़ चुके हैं। बोलो हाँ, ठीक है। अब देखो क्या है, एनसीईआरटी क्वेश्चंस कुछ जो दिए हैं, कुछ में मतलब चार ही क्वेश्चन है। अब उन चारों क्वेश्चन के आंसर जो है वो डिस्कस करने वाले हैं हम इस वीडियो लेक्चर में। क्लियर? देखिए क्या है, तो are the statements given alongside true और फॉल्स। अब आपको बताना सही है गलत है। Support your answer with the use of an example and then you have to support these statements with the help of an example. That's it. What's the question? ये देखो A B C D, चार क्वेश्चन है हमारे पास में। All societies do not think similarly about the roles that boys and girls play. True है या फॉल्स है? तो ये ट्रू है। क्यों ट्रू है, कैसे ट्रू है? एग्जाम्पल से सपोर्ट करो। तो एग्जाम्पल से हम जैसे हमने देखा कि, अ, मध्य प्रदेश इंडियन सोसाइटी किस तरह से ट्रीट करती थी बॉयज और गर्ल्स को, डिफरेंशिएशन था। लेकिन वही जो समोअन आइलैंड वाली कहानी पढ़ी थी हमने, समोआ आइलैंड की, तो वहां पे क्या कर रहे थे, वो अलग तरह से ट्रीट कर रहे थे। तो yes, it is true, all societies do not think similar about the roles that boys and girls play. ठीक है, कहीं कहीं पे दोनों में इक्वलिटी होती, कहीं पे नहीं होती, तो this is true. Next question, our society does not make distinction between boys and girls when they are growing up. Our society मतलब इंडियन सोसाइटी। क्या इंडियन सोसाइटी में डिस्टिंक्शन नहीं किए जाते हैं? तो भैया डिस्टिंक्शन तो भर भर के किए जाते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। तो आप कैसे कर सकते हो, डिस्टिंक्शंस आर देयर. जैसे क्या होता है, उनका जो स्कूल होता है तो स्कूल का स्ट्रक्चर अलग होता है। गर्ल्स का स्कूल कैसा होता है, सेंट्रल कोर्टयार्ड होता है, उसमें कवर्ड कैंपस होता है। बॉयज का कैसा होता है, खुले मैदान होते हैं बॉयज के, कहीं भी चले जाओ घूमते फिरते। क्लियर है? उसके बाद में टॉयज गर्ल्स के लिए अलग होते हैं, बॉयज के लिए अलग होते हैं। तो yes, this statement is false. क्यों? क्योंकि हमारी सोसाइटी तो डिस्टिंक्शन करती है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन क्या है देखो, तो women who stay at home do not work. महिलाएं जो घर पे रहती है वो काम नहीं करती है, ये ट्रू है या फॉल्स है? तो इसमें बड़ा सा फॉल्स लिखेंगे हम। क्यों? क्योंकि महिलाएं जो घर पे रहती है वो भी तो काम करती है। क्या काम करती है? तो आप देखो पूरा घर का काम संभालना वो काम ही तो है। अब अगर हम इस स्टेटमेंट को बोल देंगे कुछ काम नहीं करती तो ये फॉल्स हो जाएगा, तो ये फॉल्स है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है, the work that women do is less valued than that of men. Women जो काम करती हैं वो उसकी उतनी वैल्यू नहीं होती है जितना काम मेन कर रहे हैं, तो ये ट्रू है। कैसे कह सकते हो आप? तो हम देखेंगे कि जहां पेमेंट की बात आती है तो विमेन को कम पैसे दिए जाते हैं एज कंपेयर टू मेन। तो उस सेंस में क्या है, the work that women do is less valued than that of men. आ गया ना समझ में? ये सारा सब कुछ हुआ। आगे देखो क्या है, आगे ये है, House work is invisible and unpaid work, house work is physically demanding, house work is time consuming. अब यहां से तीन शब्द निकालो, इनविजिबली, इनविजिबल, फिजिकली डिमांडिंग और टाइम कंज्यूमिंग। निकाल लिए तीन शब्द, चलो निकाल के रखो जेब में। अब देखो क्या आगे क्या लिखा है, आगे है question, write in your own words what is meant by the term invisible, physically demanding and time consuming. इन तीनों वर्ड को हमें एक्सप्लेन करना है। Give an example of each based on household task undertaken by women in your home. Example आप खुद से दे सकते हैं, ठीक है, ये मैं आपको देके बताऊंगा, खैर घबराओ मत। देखो क्या है यहाँ पे, इनविजिबल का मतलब क्या होता है, the work which is not seen from eyes. देखिए आंख से नहीं दिखता जो काम, आंख से नहीं दिखता बोलता, फिर आंख से नहीं दिखता तो हम अंधे हैं, नहीं, मतलब आप उसे इग्नोर कर दे रहे हो। जैसे एग्जांपल के लिए हम क्या देखें यहाँ पे, amount of time and labour that goes in preparing food. खाना बनाने में कितना मेहनत लगती है, हम तो टिफिन खोलेंगे खा लेंगे फटाफट, हमें क्या लगेगा ये तो नॉर्मल है, खाना तो बनाना है, लेकिन जो उसके पीछे मेहनत लग रही है, ठीक है, सारी सब्जियां काटना, छिलना, ये सब कुछ करना है, खाना बनाना, स्टोव के सामने खड़े रहना, गर्मी को सहन करना, उतनी सारी चीजें, तो इस काम को हम क्या कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। House work is invisible and unpaid work, पैसा भी नहीं देते आप, ऐसा होता है कि टिफिन देते हो और बोलते हो मम्मी ये लो पचास रुपए टिफिन दे दो, ऐसा नहीं होता ना, ठीक। फिर क्या है, फिजिकली डिमांडिंग। फिजिकली डिमांडिंग क्या होता है, देखो समझो इसे, तो physically demanding means we have to do hard manual labour to complete task, ठीक है। हार्ड मैनुअल लेबर क्या मतलब आपको मेहनत करना पड़ेगी, वो फिजिकली डिमांडिंग मतलब वो काम जो आपकी फिजिकल स्ट्रेंथ एंड्योरेंस मांगते हैं, ठीक है, आपका लेबर एफर्ट मांगते हैं। तो हाउस वर्क जो होता है वो फिजिकली डिमांडिंग होता है या नहीं होता है, ये बताओ। होता है, क्यों? क्योंकि कितनी मेहनत करना पड़ती है उसमें, तो it is tiring and have negative impact on one's health, ठीक है। नेगेटिव इंपैक्ट होता है जो जो महिलाएं जैसे दिन भर काम करती हैं, थक जाती है ना, उनकी हेल्थ पे एक इंपैक्ट पड़ता ही है उस चीज का। फिर क्या होता है, तो एग्जांपल में जैसे देखें तो लाइक फेचिंग वाटर और फायरवुड इन रूरल एरियाज, ठीक है, तो अब पानी निकाल के लाना, अब इतने दूर पैदल चल के जाएंगे, ठीक है, वो पानी रख के लाएंगे सिर पे, उसके बाद में फायरवुड लकड़ियां कलेक्ट करने जंगल में जाएंगे, पैर पैर चलना पड़ेगा, ठीक है, और ये सारी दिक्कतें होती हैं। आगे क्या है, टाइम कंज्यूमिंग। अब टाइम कंज्यूमिंग का मतलब क्या होता है, देखो house work is time consuming, तो time consuming means the work which needs considerable time to be completed. बहुत ज्यादा समय लगता है जिस काम को करने में, वो टाइम कंज्यूमिंग। एग्जाम्पल क्या हो गया, एग्जाम्पल में जैसे हम देखते हैं कि साफ सफाई, साफ सफाई में कपड़े धोना, इसमें टाइम लगेगा, दो घंटे तीन घंटे लग गए मान लो, तो वो इंसान के दो घंटे तीन घंटे कितने मायने रखते हैं। कुछ लोगों का काम ही दो घंटे तीन घंटे का होता है बस। तो उस सेंस में क्या है कि ये बहुत ज्यादा मेहनत वाले काम हो गए सारे, ये सारी चीज हमने डिस्कस करी। अगला क्वेश्चन क्या है, देखो ये आया अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, make a list of toys and games that boys typically play and another for girls. If there is difference between the two list, you can think of some reasons why this is so. ठीक, does this Does this have any relationship to the roles children have to play as adult? बहुत शानदार क्वेश्चन, ठीक है, शानदार क्वेश्चन, ये हाई लेवल का क्वेश्चन है, इसे समझने की कोशिश करना। एक लिस्ट बनाओ, लड़के लड़के जिन टॉयज से खेलते हैं उसकी, लड़कियाँ जिन टॉयज से खेलती है उसकी लिस्ट बना ली। चलो आगे अगला पार्ट क्या बोल रहा है, ठीक है, if there is a difference between the two list, difference आएगा दोनों में, हम देखेंगे डिफरेंस आता है तो can you think of some reasons why this is so. क्या आप किसी रीजन के बारे में सोच सकते हो कि डिफरेंस क्यों आया, कारण है उसके पीछे। ऐसा नहीं बस कि लड़कियों को ये पसंद है तो यही पसंद है, लड़कों को ये पसंद है तो यही पसंद है, उसके पीछे कारण क्या है वो समझना है हमें। फिर कारण समझ में आता है तो आगे देखेंगे does this have any relationship to the roles children have to play as adult. और यही खिलौनों से ही हम क्या कर रहे हैं, उनके भविष्य में जब वो बड़े हो जाएँगे, अडल्ट जब हो जाएँगे, तब उनके जो रोल्स होंगे वो कहीं ना कहीं डिफाइन होते हैं। कैसे, समझो सारी चीजें। तो सबसे पहले लिस्ट बनाते हैं, जैसे लड़कों के लिए क्या है, कार्स होंगी, ठीक है, बड़ी बड़ी ऐसे घूमने वाली कार होंगी, तो कार्स होगी, गन्स होंगे, फुटबॉल, क्रिकेट, कबड्डी, ये सारे गेम्स खेलने वाले हैं, कबड्डी खेलेंगे, क्लियर। अब लड़कियाँ क्या हैं, तो लड़कियों के लिए डॉल्स होंगी, बारबी डॉल होगी और पाँच छह कलर वाले बालों वाली डॉल होगी और बहुत तरह तरह की अलग अलग चीजें होंगी, ठीक है। तो डॉल्स होंगी, किचन सेट होगा, ये फेवरेट खिलौना, ठीक है। अब देखो मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूं, हंसोगे आप लेकिन हंसना नहीं है उसमें। क्या कि किचन सेट जरूरी नहीं लड़कियों के लिए रहता है। मैं छोटा था, मुझे बहुत पसंद था किचन सेट, ठीक है, किचन सेट लाते थे, खेलते थे। तो किचन सेट किसने बोल दिया कि सिर्फ लड़कियों के खेलने का सामान है, ठीक है। आप में से कोई भी खेलते हो तो बताना कमेंट सेक्शन में। तो क्या होता है, dolls, kitchen set, badminton, ludo, cooking items, ये सारे खिलौने दिए जाएँगे किसको, लड़कियों को। चलो ये लिस्ट देखिए आपने, दोनों में डिफरेंस है, लिस्ट में है डिफरेंस। सवाल, अगला पार्ट क्या है सवाल का, कि can you think of someone some reasons why this is so, कुछ कारण बता सकते हो उसके पीछे कि ऐसा क्यों होता है कि अब लिस्ट में डिफरेंस क्या है। तो देखो, yes there is a difference between the two sets of toys and game games as there is difference between boys and girls in respect of strength, stamina etcetera, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है कि आपने गेम्स को उस हिसाब से डिफरेंस मतलब डिवाइड कर दिया कि वहाँ पे स्ट्रेंथ और स्टेमिना में क्या होता है, डिफरेंस देखने को मिलता है। अब देखो ये बायोलॉजिकल है, थोड़ा सा मान लिया कि लड़कों में स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, स्टेमिना ज्यादा होता है, ठीक है, ये बायोलॉजिकल है। लेकिन आप क्या कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि लड़कियों की स्ट्रेंथ को आप आ, क्या कर सकते हैं, बढ़ावा नहीं दे सकते हो या फिर लड़कियों के स्टेमिना को बढ़ाया नहीं जा सकता है, ठीक है। एफर्ट्स डालेंगे। अब जैसे जो रेसलर्स होती हैं, जो लड़कियाँ रेसलर्स होती हैं, तो वो भी तो मेहनत करती हैं, मेहनत करके अपने स्टेमिना को बढ़ाती नहीं बढ़ाती हैं, बढ़ाती है, मानते हो उस चीज को। तो उस सेंस में क्या है कि ये सोसाइटी ने जो देख लिया कि हाँ बायोलॉजिकल ऐसा है तो ऐसा ही रहना चाहिए, वो गलत है, ठीक है। The games they play are a way of telling that the uh, they play are the way of telling that they have specific roles to play uh, on their future as men and women, ठीक है। यहाँ पे कुछ दो बार रिपीट हुआ तो उसे काट देना। अब समझो क्या है, तो ये गेम्स बना दिए अलग अलग, तो इसका उनकी लाइफ में क्या सिग्निफिकेंस है। Does this have any relationship to the roles children have to play when they will become adult? तो जी हाँ, रोल है। मतलब आप अगर लड़की को किचन सेट ला के दे रहे हो तो क्यों ला के दे रहे हो पता है आप ये उसे कहीं ना कहीं उसके बैक ऑफ द माइंड में कहीं डालना चाह रहे हो कि बड़े होकर उसको किचन संभालना है।
लड़के को आप गन ला के दे रहे हो तो आप क्या उसको बोल रहे हो कि गैंगस्टर बनना है? नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, मतलब उसको बता रहे हो कि करेजियस रहना है तुम्हें, ठीक है, मौका आया तो आर्मी में जाना है तुम्हें, क्लियर। तो आप क्या कर रहे हो, उसका माइंडसेट वैसा बना दे रहे हो, ठीक है। अब क्या होगा कि ये जब बड़े होंगे बच्चे तो देखेंगे यार बचपन से हम किचन सेट खेलते आए हैं, लड़के तो बोलेंगे हाँ मुझे तो खाना बनाना शादी के बाद में। लड़के देखेंगे तो लड़के बोलेंगे मुझे क्या करना है कि करेज दिखाना, स्टेमिना दिखाना, सोसाइटी में अपने आप को स्टैब्लिश करना है। आगे समझ में क्या हुआ अगर लड़का कुछ नहीं कर पाया तो, लेकिन हमारी सोसाइटी क्या कर देती है, और लड़का है कुछ कर नहीं पाया, वो आया ना समझ में, वो कहीं ना कहीं क्या करता है, परेशान कर देता है, और ये चीज बदलना चाहिए। चलो क्वेश्चन आंसर पढ़ रहे हैं, बह जाते हैं पढ़ाते पढ़ाते। अब आगे क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद में फोर, क्वेश्चन नंबर फोर देखो क्या है, last question. If you have someone working as a domestic help in your house और locality, talk to her and find out a little bit more about her life. अब देखो ये क्वेश्चन आइडियली मुझे आपको करवाना नहीं चाहिए था, क्यों? क्योंकि खुद से करने वाली चीज है, लेकिन एक बार करवा के दे रहा हूं, 7th क्लास है, अभी छोटे हो थोड़े से, ठीक है, मेरे लिए तो टेंथ क्लास में भी छोटे रहोगे बड़े रहोगे वही बात है, लेकिन फिर भी खुद से करना सीखना है, ठीक है। अब आपको खुद की कहानी अगर लिखते आती है तो खुद की कहानी लिखोगे आप इसमें। आपको क्या करना है, आपको एक आपके आसपास कोई डोमेस्टिक हेल्पर है, आपके घर में अगर आती है तो उनसे बैठ के बात करो दो मिनट कि आपके फैमिली में कौन कौन है, कैसे चलती हैं चीजें, ठीक है। अंकल हैं अगर, जैसे वेमेन आती है तो पूछो कि आपके हस्बैंड क्या करते हैं, बच्चे कितने हैं आपके, स्कूल जाते हैं नहीं जाते हैं, सारी चीजें, ठीक। अब क्या है, तो if you have someone working as a domestic help in your house और locality, talk to her and find out a little more, little more about her, ठीक है। Who are her family members, where is her home, ये सारी चीजें पूछना है आपको। How many hours does she work, how much does she get paid, write a small story based on this, ठीक है, एक स्टोरी लिखना है। तो अब आप जैसे हम एक स्टोरी जो बनी हमने यहाँ पे देखते हैं, yes I know one domestic helper who works in my neighbourhood, her name is Chameli, ठीक है। फिर क्या होता है, she is married and has two children and lives with her husband. उसके बाद में क्या है, husband in nearby slum area. अब अधिकतर ऐसे ही होता है, कोई डोमेस्टिक हेल्पर की तरह काम कर रहा है तो उसकी फाइनेंशियल कंडीशन उतनी साउंड नहीं होती, उतनी मजबूत नहीं होती, इसलिए वो काम कर रहे होते हैं, क्लियर। अब फिर अगली चीज क्या है, तो शी कितने घंटे काम करती क्या है, तो she is employed as a full day worker, पूरे दिन काम करना पड़ता है। She has to work for almost fourteen hours, लगभग चौदह घंटों के लिए काम करना पड़ता है। Example given, seven in morning to, मतलब सुबह सात बजे आती है, seven in morning to nine till night, ठीक है, एंड रिसीव्स रुपीज टू थाउजेंड। और जो काम के लिए पैसा दिया जा रहा है देखो कितने अंडर पेड है, ठीक है, ये दिन का नहीं है, पूरे महीने भर का है, महीने भर के दो, दो हजार रुपए दिए जाते हैं। अब खैर आज तो रिलेटिवली फिर भी क्या होगा, पे स्केल बढ़ गया, लेकिन पहले ऐसा ही होता था। फिर क्या होता है, which is very less according to the work she performs and the time she gives for her job, ठीक है। ये सारी चीजें हमने डिस्कस करी है और इसी के साथ हमारे एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी कंप्लीट होते हैं। चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हुआ, थ्योरी पार्ट पे भी, क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट पे भी। किसी प्रकार की कोई डाउट है, feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.